अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सबके सब जो हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो आज हम 9th class के exercise 7.2 जो है उसे मुकम्मल तौर पर सॉल्व करेंगे। लेकिन इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को एक वॉलपेपर नज़र आ रहा होगा जिसमें तमाम क्वेश्चंस की टाइमिंग आप देख सकते हो। लेकिन मैं ये प्रेफर करूँगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहाँ पर मौजूद टाइम कोड की मदद से अपने रिक्वायर्ड क्वेश्चन या क्वेश्चन के पार्ट तक पहुँचिए। तो दोबारा से स्क्रीन के ऊपर आपको exercise 7.2 का क्वेश्चन नंबर 1 जो है वो नज़र आ रहा होगा। तो क्वेश्चन नंबर 1 को हमेशा की तरह पढ़ेंगे, पहले समझेंगे कि इसमें क्या कहा जा रहा है और उसके बाद इन तमाम क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 1 को पढ़ूँ तो इसमें बोला जा रहा है identify the following statements as true और फॉल्स, कि आपने आइडेंटिफाई करना है, आपने पहचानना है कि इन दी गई दर्ज ज़ैल स्टेटमेंट में से कौन सी स्टेटमेंट जो है ट्रू है और कौन सी स्टेटमेंट जो है वो फॉल्स है। तो अब इन स्टेटमेंट्स को आप तब बता पाएंगे कि ये ट्रू है या फॉल्स है जब आप लोगों को पता होगा Absolute Value क्या होता है। क्योंकि आप पहले स्टेटमेंट में अगर आप देखेंगे तो एक्स के आसपास ऐसी दो बार्स नज़र आ रही हैं आपको। तो जब तक इन बार्स के बारे में नहीं पता चलेगा तो आप इस एक्सरसाइज को सॉल्व नहीं कर सकेंगे। तो इन बार्स को Absolute Value बोला जाता है। तो हम ऐसा करते हैं, सबसे पहले Absolute Value किसे कहा जाता है उसको समझते हैं। तो Absolute Value की हेडिंग जो है आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रही है। तो इन तीन पॉइंट्स की मदद से जो है आप अच्छे से समझ पाओगे कि Absolute Value जो है वो किसे कहा जाता है। ठीक है, तो पहले पॉइंट में क्या कहा जा रहा है, absolute value symbol is bars, कि किसी भी नंबर की जो Absolute Value होती है उसको किससे रिप्रेजेंट किया जाता है, उसके आसपास ऐसे बार डाल दी जाती है। जैसे ऊपर आपने x के आसपास ऐसे बार्स देखी थी। जैसे अगर मैं 5 के आसपास ऐसे बार डाल दूंगा तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि 5 की Absolute Value क्या होती है। तो इस बार से आपको नहीं परेशान होना, ठीक है। -12 है, इसके आसपास ऐसे दो लाइन डाल दूंगा या बार्स डाल दूंगा तो इसका मतलब क्या कि मैं इसकी Absolute Value मालूम कर रहा हूँ। इसी तरह एक्सप्रेशन भी हो सकते हैं, x - 6 इसके आसपास में बार डाल दूँ तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपसे Absolute Value पूछी जा रही है। तो यानी इक्वेशन में भी बार्स हो सकती है, खाली नंबर भी हो सकती है। तो मेन चीज़ आपको ये समझना है कि Absolute Value को पेपर पे या किताब पे कैसे देखा जाता है, इन बार्स की मदद से उसको पहचाना जाता है कि Absolute Value की बात की जा रही है। ठीक है, सेकंड पॉइंट में क्या बात कही जा रही है, absolute value means how far a number is from zero. Absolute value का मतलब ये होता है कि कोई एक नंबर जो है वो ज़ीरो से कितने फासले पर है। तो इससे क्या पता चल रहा है, सेकंड लाइन से हमें ये पता चल रहा है कि Absolute Value से हमें ये पता चलता है कि जिस भी नंबर का Absolute Value मालूम किया जा रहा है वो ज़ीरो से कितने फासले पर है। अब सवाल ये पैदा होता है कि सर कौन सा ज़ीरो और कौन सा नंबर, तो उसके लिए मैंने ये पिक्चर यहाँ पर रखी है। इस पिक्चर की मदद से जो है आप समझ पाओगे। इस पिक्चर को नंबर लाइन कहा जाता है। सेकेंड चैप्टर में आप सीख चुके होंगे। नंबर लाइन जो है एक लाइन होती है जिसके एक साइड पे जो है वो तमाम पॉजिटिव नंबर होते हैं और एक उल्टी साइड पे जो है वो सारे के सारे नेगेटिव नंबर होते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे नज़र भी आ रहे होंगे। ब्लू सारे पॉजिटिव हैं और ऑरेंज सारे नेगेटिव हैं, ठीक है। तो अब वो बात आपको समझ में आएगी कि ऊपर क्या कही जा रही थी कि Absolute Value का मतलब क्या है कि कौन सा नंबर ज़ीरो से कितने फासले पर है। मिसाल के तौर पर अगर मैं आपसे कह दूं कि 4 की Absolute Value जो है वो कितनी है, तो इसका क्या जवाब है या क्या पूछा जा रहा है आपसे कि 4 जो है वो नंबर लाइन के ऊपर ज़ीरो से कितने फासले पर है। तो नंबर लाइन आप लोगों के सामने है, 4 यहाँ पे लिखा हुआ है, पॉजिटिव है ना नंबर, तो 4 यहाँ पे है, तो ज़ीरो से यहाँ तक कितना फासला बन जाएगा, तो वो आप अगर इसको काउंट करेंगे तो 1 2 3 4, तो 4 डिजिट ही आएगा। तो 4 की Absolute Value कितनी हो जाएगी, 4 ही हो जाएगी, ठीक है, 4 आंसर हो जाएगा। तो अब बात समझ में आ रही होगी कि Absolute Value का मतलब क्या है कि जिस नंबर की Absolute Value मालूम करने को कहा गया है वो ज़ीरो से कितने फासले पर है। तो ये सारी एक प्योर कोर डेफिनेशन हो गई Absolute Value की कि Absolute Value बेसिकली करता क्या है और इससे क्या पता होता है। एक दो और मिसाल लेते हैं ताकि इस बात को आप अच्छे से समझ जाओ। मिसाल के तौर पे अगर मैं आपको कहूँ कि -3 है, इसकी एब्सोल्यूट और इसके आसपास ऐसे दो लाइन डाल दूँ, तो इसका मतलब क्या होगा कि मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि -3 की Absolute Value जो है वो क्या है। तो आपके जहन में नंबर लाइन आनी चाहिए, लेकिन इस वक्त तो मैंने स्क्रीन पर ये रखी हुई है तो इस पर देख के समझ लेते हैं। तो ये रहा हमारा -3, ठीक है। तो अब मैं क्या पूछ रहा हूँ, मैं ये पूछ रहा हूँ कि -3 जो है वो ज़ीरो से कितने फासले पर है। तो ये मेरा सवाल होगा Absolute Value का, -3 का, इट्स मीन ये पूछना चाह रहा हूँ मैं। तो -3 ज़ीरो से कितने फासले पर है, यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस मेजर करेंगे वो 3 आ जाएगा, तो इसका आंसर भी 3 आ गया। अब यहाँ पे समझने की बात यह है कि जो कि लास्ट पॉइंट को अभी साथ ही डिस्कस करते हैं कि Absolute Value जो है वो ऑलवेज पॉजिटिव होती है, ठीक है, वो नेगेटिव नहीं होती। अब क्यों ऐसा है, क्योंकि आप ये भी जहन में रख सकते हो, जब भी Absolute Value का वर्ड आपके सामने आ जाए तो आपके जहन में आना चाहिए डिस्टेंस, और डिस्टेंस मतलब फासला, और फासला जो होता है वो कभी भी नेगेटिव नहीं होता। आपने कभी ऐसा नहीं सुना होगा कि अगर आप मुल्तान से कराची जा रहे हैं तो इट्स मीन कितना फासला है, आप ये कोई नहीं कहेगा कि -900 किलोमीटर फासला है, ठीक है। हमेशा जो भी डिस्टेंस होगा वो हमेशा पॉजिटिव में होता है, ठीक है, वो नेगेटिव में नहीं होता। तो क्योंकि Absolute Value जो है वो डिस्टेंस को ही मालूम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है कि नंबर लाइन पर, that's why के जैसे ही मैंने कहा कि -3 की Absolute Value क्या है, तो इसका आंसर जो होगा वो भी 3 ही हो जाएगा। और जब मैंने कहा था 3 की Absolute Value क्या है तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा, 3 ही हो जाएगा। क्यों? दोनों दोनों दिख तो मुख्तलिफ रहे हैं, एक की मदद से हमें पता चल रहा है कि इस साइड पर डिस्टेंस कितना है जो कि 3 है, और एक से पता चल रहा है इस साइड पर डिस्टेंस कितना है वो भी 3 है। तो दोनों का फासला 0 से तो 3 3 ही है। That's why मैं ये कह सकता हूँ, या आप ये बात जहन में रखिएगा कि Absolute Value जो है वो हमेशा पॉजिटिव रिज़ल्ट के साथ होती है, उसमें नेगेटिव का कोई हिसाब किताब नहीं होता, कोई भी आंसर जो है वो नेगेटिव नहीं होगा। जब भी किसी नंबर का, एक्सप्रेशन का, इक्वेशन का Absolute Value लिया जाएगा तो वो ऑलवेज पॉजिटिव ही होगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये तीनों बातें समझ में आ गई होंगी। बस यही Absolute Value है। अब अगर क्वेश्चन की तरफ जाएँ जो कि ऊपर मौजूद है, तो इसमें अब आप समझने के काबिल होंगे कि क्या बात कही जा रही है, ठीक है। तो चलिए इस वन बाय वन जो है इन तमाम स्टेटमेंट्स को पढ़ते हैं और समझते हैं और बताते हैं कि ट्रू है या फॉल्स है। तो क्वेश्चन नंबर 1 के पार्ट 1 को पढ़ूँ तो इसमें क्या बोला जा रहा है कि absolute value of x is equal to 0 has only one solution. ये जो स्टेटमेंट है ये सिर्फ एक सोल्यूशन रखती है। क्या ये बात सही है? यस, ये बात सही है। अब सवाल ये पैदा होगा कि सर ये बात क्यों सही है? तो इसकी वजह बताने के लिए मैंने यही जो स्टेटमेंट है नीचे लिखी है ताकि मैं यहाँ पर आपको समझा सकूँ कि क्यों ये सही स्टेटमेंट है। देखिए, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए सोल्यूशन जो है वो किसे कहा जाता है। 7.1 में भी आप जान चुके हो कि किसी भी इक्वेशन के अंदर जो x की वैल्यूज़ होती हैं उन्हें सोल्यूशन कहा जाता है। जैसे x की वैल्यू अगर 3 निकली और एक जगह x की वैल्यू अगर 2 निकली तो इन दी एंड हम सोल्यूशन सेट लिखते थे 3 और 2। तो बेसिकली उस इक्वेशन जिसकी ये दोनों वैल्यूज़ हैं कितने सॉल्यूशंस हो गए? दो सॉल्यूशंस हो गए, एक ये और एक ये। तो किसी भी इक्वेशन में x की जितनी वैल्यूज़ पुट की जा सकती हों उतने सॉल्यूशंस होते हैं उस इक्वेशन के, ठीक है। जैसे अब हमारे पास ये कंडीशन है, अब यहाँ पे x की जगह हम जितने वैल्यूज़ पुट करके इस स्टेटमेंट को ठीक साबित कर सकते हैं उतने सॉल्यूशंस इस इक्वेशन के होंगे, ठीक है। जैसे x की जगह, अब ये तो ये बोल रहे हैं सिर्फ एक सोल्यूशन ही होगा, और मैं क्यों कह रहा हूँ ये सही है, क्योंकि x की जगह आप सिर्फ और सिर्फ 0 पुट कर सकते हो। सिर्फ 0 पुट करोगे तभी मेरे पास 0 यानी कि 0, Absolute Value of 0 क्या होता है, 0 ही होता है, तो तभी ये स्टेटमेंट जो है वो सही साबित होगी। x की जगह आप कुछ भी ऐसा पुट नहीं कर सकते कि ये स्टेटमेंट ट्रू हो जाए। जैसे x की जगह 2 पुट कर दोगे तो क्या ये जो है वो सही साबित हो जाएगी? हमें तो 0 के इक्वल चाहिए ना, तो सिर्फ 0 ही एक ऐसा नंबर है जो कि 0 के इक्वल आता है, अदरवाइज़ कोई और नंबर नहीं आ सकता। तो that's why कि ये बोल रहे कि इस इक्वेशन का सिर्फ एक सोल्यूशन होगा। I hope समझ में आ गया होगा आपको। बाकी पार्ट्स करेंगे तो आपको इस पार्ट की और अच्छे से समझ में आएगी। अभी एक दो चीज़ें हैं जो मज़ीद आपको समझना बाकी हैं, ठीक है। तो आखिरी बार सिंपल सी इसके सोल्यूशन एक क्यों है, क्योंकि x की जगह हम सिर्फ ज़ीरो ही पुट कर सकते हैं, तभी ये स्टेटमेंट जो है वो सही साबित होती है, अदरवाइज़ नहीं साबित होती, ठीक है। और ज़ीरो जो है वो ना तो प्लस का होता है और ना माइनस का होता है। आगे इसके ऊपर ज़्यादा बात करेंगे, लेकिन यहाँ फिल वक्त मैंने सोचा कर देता हूँ। आपको ये चीज़ भी पता होनी चाहिए जो कि सेकंड चैप्टर में पता चल चुकी होगी कि नंबर लाइन को अगर आप ध्यान से देखो तो उस नंबर लाइन में इधर ज़ीरो होता है और इधर सारे पॉजिटिव नंबर होते हैं और इधर सारे नेगेटिव नंबर होते हैं, ठीक है। अब ज़ीरो जो होता है ये एक वाहिद ऐसा नंबर होता है जो ना पॉजिटिव होता है और ना नेगेटिव होता है, ये हमेशा न्यूट्रल होता है, ठीक है। That's why के हम ये भी कह सकते हैं क्योंकि ज़ीरो सिर्फ ना पॉजिटिव होता ना नेगेटिव होता, that's why इसका एक ही सोल्यूशन होता है। तो ये थोड़ा कॉन्सेप्चुअल वे से मैंने बात की है जो कभी आने वाले क्वेश्चंस को समझ के आप इस बात को समझोगे, लेकिन आसान बात यही है कि इस स्टेटमेंट में x की जगह अगर आप ज़ीरो पुट करोगे तो ही ये सही साबित होती है। That's why के this has only one solution. तो नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। तो इसको करते हैं ऊपर, ऊपर करने के बाद यहाँ पे तो मैंने लिख लिया ये ठीक साबित होगी, ठीक है। उसके बाद अगली अगर देखें तो अगली में क्या कहा जा रहा है, all absolute value equations have two solutions. के जितनी भी एब्सोल्यूट वैल्यू इक्वेशंस होती हैं वो दो सॉल्यूशंस रखती हैं। तो क्या ये सही बात है? नहीं, ये सही बात नहीं है। क्यों सही नहीं है? क्योंकि अभी आप ऊपर देख चुके हो कि इस इक्वेशन का सिर्फ एक सोल्यूशन है, तो ये एक एब्सोल्यूट वैल्यू इक्वेशन है। That's why फ़ौरन से पता चल गया हमें कि ये बात सही नहीं है, ठीक है। जैसे कि x absolute value is equal to 0, तो इसका सिर्फ एक ही सोल्यूशन है, यानी x 0 के इक्वल रखेंगे तभी ये ट्रू साबित होगी। तो ये बात सही नहीं है कि सभी एब्सोल्यूट वैल्यू इक्वेशन जो है उनके दो सॉल्यूशंस होते हैं। कुछ ऐसी एब्सोल्यूट वैल्यू इक्वेशंस होती हैं जिनका एक सोल्यूशन ही होता है और उसकी मिसाल आपको ये ऊपर ही नज़र आ रही है। तो दूसरा भी आपको समझ में आ गया होगा। तीसरे की तरफ चलते हैं। तीसरे में क्या बोला जा रहा है, the equation x absolute value of x is equal to 2 is equivalent to x is equal to 2 और x is equal to -2। आसान लफ्ज़ों में वो ये बोल रहा है कि अगर ये एक इक्वेशन हो तो इसके जो हैं वो दो सॉल्यूशंस ये वाले ही होंगे। तो क्या ये सही बात है? यस, बिल्कुल ये सही बात है। कैसे सही बात है, इस चीज़ को हम नीचे स्टेटमेंट को लिख लेता हूँ और फिर मैं बताता हूँ। तो ये मैंने नीचे स्टेटमेंट लिख ली, यहाँ पे मैं बताता हूँ कि ये सही कैसे है। तो देखिए इक्वेशन क्या है हमारे पास, absolute value of x is equal to 2 है, ठीक है। तो अब इसके कितने सोल्यूशन होंगे इस इक्वेशन के? इस इक्वेशन के दो सोल्यूशन होंगे, ठीक है। ज़ीरो के अलावा जितने भी नंबर होते हैं उनके दो ही सोल्यूशन होते हैं। ज़ीरो का एक इसलिए होता है क्योंकि ज़ीरो सिर्फ ना पॉजिटिव होता है ना नेगेटिव होता है, न्यूट्रल होता है, जबकि हर नंबर पॉजिटिव भी होता है नेगेटिव भी होता है। अब जैसे ये इक्वेशन जो है दो नंबर से ठीक साबित हो सकती है, जैसे पॉजिटिव 2 से भी ठीक साबित हो सकती है और नेगेटिव 2 से भी ठीक साबित हो सकती है। That's why कि मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि इसके दो सोल्यूशन हैं। जैसे अगर मैं x की जगह 2 लिखूँगा, ठीक है, और यहाँ पे अब 2 के एब्सोल्यूट वैल्यू कितनी आ जाएगी, 2 ही आ जाएगी, क्योंकि एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ 2 का मतलब क्या कि नंबर लाइन के ऊपर 0 से ये कितने फासले पर है वो ये पूछ रहा है, तो ये 2 डिजिट्स अवे ही होगा। जैसे मैं अगर रफली बनाऊँ यहाँ पर, ये 0 है, ये 1 है, ये 2 है और ये -1 है और ये -2 है। तो यहाँ पर एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ 2 का मतलब क्या, यहाँ से यहाँ तक का फासला कितना है, तो 2 डिजिट्स दरमियान में आते हैं, that's why के यहाँ पे 2 आ गया और ये is equal to 2। तो इससे जो है ये इक्वेशन सही साबित हो गई। इसी तरह दूसरी से भी सही साबित होनी चाहिए। दूसरी x की वैल्यू क्या है, -2, इसको पुट करके देखते हैं, ठीक है। इसको भी पुट करूँ तो इसको भी मिटा देता हूँ। तो अब देखिए x की जगह अगर मैं -2 पुट करूँगा, ठीक है, तो अभी भी -2 का एब्सोल्यूट वैल्यू जो है वो कितनी होगी, 2 होगी। आपको पीछे कॉन्सेप्ट में मैं बता चुका हूँ कि जितनी भी एब्सोल्यूट वैल्यूज़ होती हैं वो हमेशा पॉजिटिव होती है, नेगेटिव तो होती नहीं। नेगेटिव नंबर भी हमेशा पॉजिटिव आंसर होता है। कैसे? अब आप देखिए इस बात को दोबारा से समझ सकते हो जो बच्चों पीछे नहीं देखा, कि -2 के एब्सोल्यूट वैल्यू का मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि नंबर लाइन के ऊपर -2 जो है वो 0 से कितने फासले पर है, ये इसका मतलब हुआ। तो 0 से ये कितने फासले पर, 2 डिजिट के फासले पर है। तो 2 जो है सिर्फ हमें 2 ही बताना है, ठीक है। -2 का मतलब क्या कि माइनस वाली साइड हमें पता चल सके कि माइनस वाली साइड के ऊपर वो पूछ रहे हैं। तो -2 का जवाब भी हमेशा 2 डिजिट होगा और पॉजिटिव 2 का जवाब भी हमेशा 2 डिजिट होगा। That's why कि -2 से भी क्या जवाब निकल रहा है यहाँ पे, 2 निकल रहा है, और ये स्टेटमेंट जो है वो क्या हो रही है, सही साबित हो रही है। तो इसलिए मैं कंक्लूजन के तौर पर आप लोगों को ये कह सकता हूँ, इसको मैं मिटा दूँ कि the equation, ये वाली जो इक्वेशन है is equivalent, बराबर है x is equal to 2, इससे भी सही साबित हो रही है, और x is equal to -2 इससे भी सही साबित हो रही है। इसके अलावा तो x की जगह हम कोई भी वैल्यू नहीं रख सकते जो कि इसको ठीक साबित कर सके, तो दो सोल्यूशन नहीं रखती है। That's why कि मैं इसको सही ऐसा बोल रहा हूँ या ये स्टेटमेंट जो है वो सही होगी। तो चलिए इसके आगे जो है वो टिक का निशान डाल लेते हैं, या फिर आप इसके आगे ट्रू लिख लीजिएगा, ठीक है। तो ये मैंने सही कर ली। तो फोर्थ स्टेटमेंट पढ़ते हैं, उसमें क्या बोला जा रहा है, the equation ये वाली एक equation, absolute equation has no solution, ये इक्वेशन जो है वो कोई सोल्यूशन नहीं रखती, मतलब x की ऐसी कोई वैल्यू नहीं है जो इस इक्वेशन को ठीक साबित करे। तो ये भी सही बात है। अब कैसे सही बात है, मैं यहाँ पे दोबारा से स्टेटमेंट लिख लेता हूँ। तो यहाँ पे क्या है, x minus 4 और ये इनका बार्स आ गई और ये आ गया -4। तो अब आप देखिए x की जगह जो है मैं कुछ भी रख लूँ लेकिन ये स्टेटमेंट सही साबित नहीं होगी। दो तरह से इसको समझा जा सकता है। जैसे x की जगह मैं अगर वो 2 3 4 तो रख ही नहीं सकता, क्योंकि अगर जैसे भी 0 के अलावा कोई नंबर मैं रखूँगा तो ये वैल्यू छोटी हो जाएगी, ठीक है। जैसे अगर 2 रखूँगा तो 2 माइनस 4 हो जाएगा और ये हो जाएगा -2, तो हमें तो -4 लेकर आना है, ठीक है। तो कोई और नंबर तो आ ही नहीं सकता। अगर x की जगह मैं 0 भी रख दूँ, ठीक है, अगर 0 भी रख दूँ तो फिर क्या हो जाएगा, -4 हो जाएगा, ठीक है। 0 माइनस 4 माइनस 4 होता है, इन दी एंड -4 की Absolute Value भी 4 ही होती है, जबकि यहाँ पे क्या लिखी हुई है -4, तो तब भी ये सही साबित नहीं होती। तो मैंने आपको वैसे इस तरीके से भी बता दिया है। और दूसरा जो इसका सबसे आसान तरीका है, जो कि आप लोगों को वही तरीका देखना चाहिए, जैसे कि मैं इसके कॉन्सेप्ट में शुरू में ही बता चुका हूँ कि कोई भी किसी भी नंबर की जब आप Absolute Value लेते हो तो उसका जो रिज़ल्ट होता है वो ऑलवेज पॉजिटिव होता है, ना कि नेगेटिव होता है। तो ये एक Absolute Value थी, इसका रिजल्ट नेगेटिव में शो हुआ है, तो it's mean देख के आप क्रॉस कर दो, क्योंकि Absolute Value का रिजल्ट जो होता है वो हमेशा पॉजिटिव आता है, जबकि यहाँ पे इन्होंने नेगेटिव लिखा हुआ है। तो इस चीज़ से भी आप गेट कर सकते हो कि ये जो यानी कि इक्वेशन है इसका कोई सोल्यूशन नहीं होगा, ठीक है, ये गलत है। तो पार्ट नंबर 5 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसको पढ़ें तो इसमें क्या बोला जा रहा है, the equation, ये एक इक्वेशन है, is equal and to, ये इक्वल होगी इस वाली इक्वेशन के और इस वाली इक्वेशन के। तो क्या ये एक सही बात है? तो चेक करना पड़ेगा कि ये सही है या नहीं है। तो दी गई इक्वेशन कौन सी है, 2x minus 3 is equal to 5, ठीक है। तो यहाँ पे Absolute Value है इसकी, तो ये हमने ऐसे डाल दिया। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, सवाल ये पैदा होता है। तो देखिए, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था कि अगर absolute value of x is equal to 5 हो तो x, तो जिसके आसपास जो है Absolute Value के सिंबल होते हैं वो वैल्यू पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है, क्योंकि पॉजिटिव से भी 5 आ जाएगा और नेगेटिव से भी आ जाएगा। जैसे अगर मैं यहाँ पॉजिटिव 5 लिखूँ तब भी ये देखिए मेरी जो इक्वेशन है वो करेक्ट साबित हो जाएगी, क्योंकि इसका आंसर हमेशा पॉजिटिव ही आता है, ठीक है। तो यहाँ पे 5 आ गया और यहाँ पे 5 आ गया, तो देखिए ट्रू साबित होगी। इसी तरह अगर मैं यहाँ पर इसको -5 के साथ करूँगा तब भी ठीक साबित हो जाएगा। जैसे -5 लिखा और इधर -5 की Absolute Value जो है वो भी पॉजिटिव होती है, तो ये 5 आ गया, तो ये ट्रू साबित होगी। तो मैं बताना ये चाहता हूँ आप लोगों को कि जब भी Absolute Value किसी भी एक्सप्रेशन या किसी भी नंबर की ली जाती है तो वो पॉजिटिव भी ली जाती है और नेगेटिव भी ली जाती है। क्यों ली जाती है? क्योंकि दोनों से ही जो है इक्वेशन सही साबित होती है। तो इसलिए जब भी आपके पास ऐसे आसपास बार्स हों, दरमियान में कोई नंबर या एक्सप्रेशन हो, तो उसकी आप एक पॉजिटिव वैल्यू लेंगे और एक नेगेटिव वैल्यू लेंगे, ठीक है। I hope बार बार इसलिए बता रहा हूँ, कोई सा बच्चा किस पार्ट से शुरू करता है, कौन सा बच्चा किस पार्ट से, तो थोड़ा स्टार्टिंग में हर पार्ट के अंदर थोड़ी थोड़ी डिटेल बता देते हैं। तो जैसे अब मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ 2x minus 3 is equal to 5। एक बार मैंने यहाँ पे प्लस के साथ लिख दिया और एक बार लिख देता हूँ माइनस के साथ, 2x minus 3 is equal to 5 आ गया, ठीक है। अब प्लस से तो चेंज नहीं होते ब्रैकेट के अंदर साइन, तो 2x minus 3 is equal to 5 ही आ जाएगा, और इधर अगर चले तो बाहर माइनस से ब्रैकेट के अंदर साइन बदल जाएंगे, तो प्लस 2x जो है वो माइनस 2x हो जाएगा, माइनस 3 जो है वो प्लस 3 हो जाएगा और इधर आ जाएगा 5। तो अब देखते हैं मैच करके कि क्या ये बात सही थी। तो देखिए, एक तो उसने बताई थी 2x minus 3 is equal to 5, तो ये तो हमारे पास मौजूद है, 2x minus 3 is equal to 5। Second उसने बताई थी 2x plus 3 is equal to 5, तो लेकिन ये यहाँ पर मौजूद नहीं है। ये क्या है, minus 2x plus 3 is equal to 5। तो अगर यहाँ पे माइनस होता तो ये सही साबित होती, लेकिन क्योंकि यहाँ पे माइनस नहीं है तो इसलिए अब हम कहेंगे ये एक फॉल्स स्टेटमेंट है। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ समझ में आ गई होगी, ठीक है। बाकी अगर कुछ कमी रह भी गई तो क्वेश्चंस आप समझेंगे तो इसके अंदर ये चीज़ें और अच्छे से समझ में आएंगी, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन हो गया ख़त्म, अब सेकंड की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 2 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, जिसमें क्या बोला जा रहा है कि सॉल्व फॉर एक्स, के एक्स के लिए इन सबको सॉल्व कर दो, कि आपने इन सबको सॉल्व करना है। सॉल्व करने से मुराद एक्स की वैल्यूज़ मालूम कर दीजिए और ये इक्वेशन चेक करके बताइए कि ठीक है या नहीं है। तो क्या करना है, कैसे सॉल्व होना है, तो पहला पार्ट ऐसा करते हैं, लिख लेते हैं और उसके अंदर ही मैं सारी चीज़ें आपको डिटेल से बता दूंगा। कुछ चीज़ें जानने के लिए आपको वीडियो का पिछला हिस्सा देखना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पर मैंने डिटेल बताई है। जैसे कि ये जो दो लाइंस नज़र आ रही होती हैं, आपको हर क्वेश्चन में ये इन्हें बार बोला जाता है, ठीक है। ये बार जो है वो Absolute Value को रिप्रेजेंट करती है। Absolute Value किसे कहा जाता है, वीडियो में आप पीछे जाके इसको समझ सकते हैं, टाइम लाइन में जाके समझ सकते हैं। तो एक बार मैं ये सजेस्ट करूंगा कि क्वेश्चन नंबर 1 समझ लीजिए, काफ़ी चीज़ें वहाँ पर आपको समझ में आएंगी ट्रू और फॉल्स के अंदर, और फिर उसके बाद ये क्वेश्चंस करेंगे तो आपके लिए काफ़ी आसानी हो जाएगी, ठीक है। लेकिन यहाँ भी मुख्तसर थोड़ा थोड़ा मैं बता दूंगा तक कि आप लोग अगर वीडियो को यहाँ से देख रहे हैं तो कुछ एटलीस्ट समझ पाओ कि क्या करना है और कैसे करना है। तो पार्ट नंबर 1 देखिए, हमें सॉल्व करना है ना, तो सॉल्व करने के लिए यहाँ पे सबसे पहले तो लिखेंगे सोल्यूशन, और सोल्यूशन का मतलब ये होता है कि x की आपने वैल्यू मालूम करनी है, ठीक है। यहाँ पे जो x है इसकी क्या क्या वैल्यूज़ होंगी। मुख्तलिफ बात क्या है इसमें पिछले एक्सरसाइज और इस एक्सरसाइज में कि यहाँ पे ये जो Absolute Value का सिंबल है ना, इसके रूल को इस्तेमाल करते हुए आपने Absolute Value मालूम करनी है, ठीक है।
तो अब इसके कौन से रूल होते हैं, क्वेश्चन नंबर 1 के पार्ट 5 के अंदर मैंने डिटेल से बताया है, लेकिन मैं यहाँ पे भी थोड़ा सा बताता हूँ। देखिए, सबसे पहले तो सोल्यूशन लिखने के बाद जो है आप इस क्वेश्चन को दोबारा ही उतार लीजिए। जैसे यहाँ पे है 3x minus 5 और ये बार्स आ गई और ये हमारे 4। तो ये जो इक्वेशन है, इस इक्वेशन में हम क्या करेंगे कि ये जो है एक बार आप प्लस लिखेंगे ऐसे 3x minus 5 is equal to 4, और एक बार हम इस हिस्से को माइनस के साथ लिखेंगे 3x minus 5 is equal to 4। अब सवाल ये पैदा होता है आप लोगों का कि सर ऐसा क्यों करेंगे, एक बार प्लस में लिख रहे हैं और एक बार माइनस में लिख रहे हैं। तो इसका जवाब ये है, मैं जो दोबारा से बता रहा हूँ आप लोगों को कि फॉर एग्जांपल इसको ऊपर कर लेते हैं या साथ साथ चलो आपके माइंड में रहेगा कि अगर कहीं पे लिखा हुआ है x और absolute value is equal to 4 लिखा हुआ है, ठीक है, तो इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे? सॉल्व करने से मुराद x की वैल्यू मालूम करना होता है। तो x की वैल्यू जो है इधर दो आएंगी, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। क्यों? क्योंकि अगर आप जैसे x की जगह आप 4 रखेंगे, ठीक है, और यहाँ पे 4 लिख दो, तो जो भी एब्सोल्यूट वैल्यू होती है वो हमेशा पॉजिटिव आती है। अब ये भी मैंने एब्सोल्यूट वैल्यू का टॉपिक आप समझेंगे उसके अंदर बताया कि क्यों आता है, क्यों होता है ऐसा, ठीक है। लेकिन मुख्तसर यहाँ पे यही बताऊँगा कि कोई भी नंबर होगा या कोई भी एक्सप्रेशन होगी जिसके आसपास ऐसी दो बार्स आ जाएंगी तो उसका आंसर हमेशा पॉजिटिव आता है, ठीक है। इस वजह से यहाँ पे क्या आ जाएगा 4 और यहाँ पे भी आ जाएगा 4। तो आप देखिए ये जो है वो सही साबित हो गई, ठीक है। कब? जब हमने पॉजिटिव वैल्यू पुट की x की जगह। अगर मैं x की जगह नेगेटिव वैल्यू पुट कर दूं, इक्वल टू 4 है, तो अब आप देखिए x की जगह मैं नेगेटिव 4 अब अगर पुट कर दूं, ठीक है, तो मेरे पास क्या जवाब आएगा? तब भी मेरे पास 4 ही आंसर आएगा, क्योंकि चाहे एब्सोल्यूट वैल्यू के अंदर माइनस नंबर हो चाहे प्लस का नंबर हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता, आंसर जो है वो हमेशा पॉजिटिव ही आता है। तो ऐसी सिचुएशन में आप ये देखिए कि अगर मैं फॉर एग्जांपल इसको मिटा देता हूँ, यहाँ से इसको मिटा देता हूँ और इसको भी मिटा देता हूँ, तो अब मुझे आप ये देखिए कि x की जगह मैं -4 लिख के पुट करूँगा इसको सॉल्व करने के लिए, या पॉजिटिव 4 पुट करूँगा, क्योंकि दोनों से जो है ये इक्वेशन ठीक साबित हो जाती है। तो इसलिए हम क्या करते हैं कि ये दोनों ही वैल्यूज़ इस्तेमाल करते हैं, ये दोनों ही वैल्यूज़ यूज़ करते हैं। तो जब भी किसी भी नंबर का, जैसे यहाँ पे x था तो x एक बार पॉजिटिव 4 और -4, यानी दो सोल्यूशन होते हैं इसके, ठीक है। हमेशा एब्सोल्यूट वैल्यू के कितने सोल्यूशन होंगे? दो सोल्यूशन होंगे, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। तो जैसे आपने 4 की बात समझी, इसी तरह आप यहाँ पे बात समझेंगे कैसे कि 3x minus 5 के आसपास एब्सोल्यूट वैल्यू के बार्स हैं, तो एक बार इसे प्लस के साथ लिखेंगे क्योंकि प्लस के साथ भी 4 आ जाएगा, ठीक है, और एक बार इसको माइनस के साथ लिखेंगे और माइनस के साथ भी 4 आ जाएगा। अभी मैं सॉल्व करूंगा तो आपको पता भी चल जाएगा कि 4 आता है या नहीं आता। तो इसलिए सिंपल बात यह है कि जब भी आपके सामने कोई भी Absolute Value की इक्वेशन आए तो ये जो दो बार्स होती हैं, इन बार्स वाली एक्सप्रेशन को एक बार आप प्लस के साथ लिखोगे क्योंकि इससे भी इक्वेशन ठीक साबित हो जाएगी, और एक बार आप माइनस के साथ लिखोगे क्योंकि इससे भी इक्वेशन जो है वो ठीक साबित हो जाएगी। तो ये चीज़ आप बस जहन में रखिएगा, ठीक है। तो अब मैं इसको नीट करके करता हूँ। नहीं समझ में आया तो थोड़ा सा आप, मैं अगेन से कहूँगा, अगर अभी नहीं समझ में आया तो वीडियो के शुरू से देखना शुरू करिए, वहाँ पे मैंने जो डिटेल बताई है तो आप वो सुनते हुए आएंगे तो यहाँ पे आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो अब मैं क्या करूँगा, अब मैं यहाँ पर लिखूँगा 3x minus 5, ठीक है, और ये ब्रैकेट is equal to 4, ये हमारा प्लस के साथ होगी वैल्यू, और यहाँ पे डाल देंगे और, क्योंकि प्लस के साथ भी 4 आता है तो और का मतलब होगा या फिर यही वैल्यू किसके साथ होगी, 3x minus 5, और यहाँ पे माइनस का सिंबल आ जाएगा और is equal to किसके आ जाएगा, 4 के। आगे अगर चलें तो ये इक्वेशन तो वैसे की वैसे ब्रैकेट के बाहर अगर प्लस होता है तो वैल्यूज चेंज नहीं होती, तो ये तो वैसे का वैसे ही रह जाएगा आपका एंड। लेकिन इस हिस्से में जब आएंगे तो अब आप देखिए मैं इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकता हूँ, बाहर माइनस है तो अंदर वाली वैल्यूज चेंज हो गई, -3x बन गया, ये +5 बन गया और ये 4 बन गया। ऐसे भी ये क्वेश्चन ठीक साबित होगा। आप अगर अपनी इस एक्सरसाइज के एग्जाम्पल नंबर 1 देखेंगे तो वहाँ पर ऐसे ही क्वेश्चन किया हुआ है। तो कोई भी टीचर ये कहता है कि ऐसे ना करो तो आप उसको एग्जाम्पल नंबर 1 दिखाइए, तो आप वहाँ पे देख लोगे कि ऐसे ही क्वेश्चन सॉल्व हुआ हुआ है। एक्चुअली ये वो प्रॉपर तरीका है कि इसको और इसको हम क्यों प्लस और माइनस लिखते हैं, इस बात को आप समझ सकते हो अगर इस तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व करें। लेकिन बहुत से टीचर्स क्या होते हैं, वो भी ठीक है, लेकिन वो इससे अगला स्टेप है कि वो इन वैल्यूज़ को एक बार प्लस कर लेते हैं और एक माइनस कर लेते हैं, इससे क्वेश्चन सॉल्व करना आसान होता है। जैसे अभी देखिए मैंने यहाँ पे माइनस ब्रैकेट का ओपन किया है तो मेरे पास एक ये वाला एक्सप्रेशन आई है, तो ये थोड़ा लंबा प्रोसेस है, इसलिए इसका एक और शॉर्ट वे क्या होता है कि मैं इसको मिटा देता हूँ, ठीक है। इसका शॉर्ट वे ये होता है कि अब मैथ के रूल के अकॉर्डिंग अगर यहाँ पर माइनस है तो इस माइनस को हम इधर भी शिफ्ट कर सकते हैं। कैसे शिफ्ट कर सकते हैं कि मैं इधर भी -1 से डिवाइड करवा दूँ और इधर भी -1 से डिवाइड करवा दूँ, तो ये माइनस माइनस से कैंसिल हो जाएगा, तो पीछे क्या बच जाएगा 3x minus 5, और इधर आ जाएगा 4 डिवाइड बाय -1, और 4 डिवाइड बाय -1 को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ -4, क्योंकि नीचे वाला 1 तो लिखते नहीं है और नीचे वाला माइनस जो है ऊपर ही आ जाता है, ठीक है। तो अब आप देखिए क्या मैं आपको नोट करवाना चाह रहा हूँ, मैं आपको ये नोट करवाना चाह रहा हूँ कि मैं इसको मिटाता हूँ। मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि इसकी जगह हम ये भी लाइन लिख सकते, ये भी इक्वेशन लिख सकते हैं। बस क्या फ़र्क है इन दोनों में? इन दोनों में ये फ़र्क है कि ये इससे अगला स्टेप है। लोग क्या करते हैं, ये वाला स्टेप काट देते हैं, ठीक है, डायरेक्ट यहाँ से शुरू कर लेते हैं क्वेश्चन को कि आप देखिए एक बार ये प्लस की वैल्यू लिख दी और एक बार ये माइनस की वैल्यू लिख दी। इससे समझना आसान होता है, लेकिन कॉन्सेप्ट जो है वो आप लोगों को समझ में नहीं आता। तो इसलिए मैं ऐसा करूँगा कि पहले यही लाइन लिखूँगा ताकि आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए, उसके बाद जो है हम इसको शिफ्ट कर लेते हैं। तो शिफ्ट तो हम कर सकते हैं ना, इस हिस्से के बाद हम ये हिस्सा ला सकते हैं मैथ के अकॉर्डिंग। आपने पिछले एक्सरसाइज में भी देखा होगा कि यहाँ का माइनस जो है वो हम उधर लेकर जा सकते हैं, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया। तो इसके बाद हम ये वाला स्टेप लिख लेंगे। तो जब आप ये वाला स्टेप लिखेंगे तो डायरेक्ट आप अपने ज़्यादातर टीचर्स जो जैसे करते हैं उसके साथ कनेक्ट हो जाएंगे, तो आपको मसला भी नहीं होगा। उम्मीद करता हूँ थोड़ी कोशिश की है मैंने डिटेल बताने की, आप लोगों को समझ भी आया होगा। तो इसको प्रॉपर वे से यहाँ पे लिख लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, 3x minus 5 is equal to -4। तो इसकी जगह मैं ये भी लिख सकता हूँ, ठीक है। तो आगे चल के जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, एक्सरसाइज ख़त्म हो जाएगी, तो फिर आप इस काबिल हो जाओगे कि इस स्टेप को ना भी लिखो तो आपका काम चल जाएगा। इसके बाद डायरेक्ट जो है आप ये वाला स्टेप लिख सकते हो। आप इसको आगे सॉल्व करें तो हमें x की वैल्यू मालूम करनी थी, ठीक है, लिखा था ना क्वेश्चन में सॉल्व फॉर x, तो यहाँ पे x को की टर्म रख लेते हैं और जो कांस्टेंट है वो दूसरी तरफ ले जाते हैं। तो -5 उधर जाके क्या हो जाएगा, +5, तो ये हो जाएगा 4 + 5, इधर जो है वो और यहाँ पे भी 3x constant term उस साइड पे ले जाएंगे तो -4 -5 आके इधर +5 हो जाएगा। इसी तरह अब जो है ये क्या हो जाएगा, 3x is equal to 5 और 4 9, इधर चलें तो 3x is equal to 5 में से एक चला जाएगा, ठीक है, तो पीछे बच जाएगा 1, पॉजिटिव वैल्यू क्योंकि बड़ी है। अब हमें x की वैल्यू मालूम करनी है तो 3 इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, दूसरी तरफ जाके क्या हो जाएगा डिवाइड, तो x is equal to क्या हो जाएगा 9 डिवाइड बाय 3, और इधर अगर चलेंगे तो x हो जाएगा is equal to 1 divide by 3। Further आगे चलाएँ तो इसको ये क्या हो जाएगा, 3 3 द 9 होता है, तो x is equal to आ गया 3 और x is equal to आ गया 1 डिवाइड बाय 3। तो ये दो वैल्यू जो हैं x की आ चुकी हैं, ठीक है। अब बस इसमें यही फ़र्क है पिछली 7.1 में और इसमें कि इधर जो है आप Absolute Value वाला हिसाब किताब करते हैं, इसको एक बार प्लस में करते हैं, एक बार माइनस में करते हैं, बाकी इसमें कोई फ़र्क नहीं है। अब x की वैल्यू का वैसे ही आप चेक पुट करके देखेंगे, इस x की वैल्यू को इसमें डाल के देखेंगे कि ये वैल्यू सही है, इस x की वैल्यू को भी इसी में डाल के देखेंगे, ठीक है। तो मैं डाल के चेक भी करके दिखा देता हूँ कि कैसे आप चेक करेंगे। तो इसको ऊपर कर लेता हूँ और यहाँ पे लिख लेते हैं चेक। तो ये लिख लिया मैंने टू चेक की हेडिंग, और इसके बाद क्वेश्चन हम लिख लेंगे। क्वेश्चन हमारे पास क्या था, 3x - 5, तो यहाँ पे लिख लेंगे 3x - 5, ये एब्सोल्यूट वैल्यू के सिंबल is equal to 4 था, तो यहाँ पे 4 आ गया, ठीक है। इसके बाद आप जो है इधर लाइन ड्रॉ करके इधर भी दूसरा, जैसे हमने दो वैल्यू चेक करनी है ना, एक ये वाली और एक ये वाली, कि दोनों ठीक हैं या नहीं है। तो एक 3 वाली इधर पुट कर लेते हैं और साथ साथ दूसरा भी चलता रहता है, ठीक है। तो ऐसे एक स्क्रीन के अंदर आप दो देख लेंगे, ठीक है। तो आप ऐसे भी कर सकते हो और उसको नीचे भी करके कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे भी लिख लेता हूँ टू चेक, तो ये मैंने यहाँ पर भी लिख लिया और इधर लिख लेते हैं 3x - 5 is equal to 4 और ये एब्सोल्यूट वैल्यू के सिंबल आ गए, ठीक है। इसको भी थोड़ा तरतीब से नीचे करके लिख लेते हैं, तो 3x - 5 absolute value और ये आ गया is equal to 4। तो अब हम इधर 3 की वैल्यू पुट कर देते हैं और इधर 1 डिवाइड बाई 3 की वैल्यू पुट कर देते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, तो ये लिख दिया now substituting, इधर पुट कर रहे हैं हम x is equal to 3 और इधर पुट कर रहे हैं x is equal to 1 divide by 3, ठीक है। तो दोनों मैंने अलग अलग यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ बेशक कर लीजिएगा इन दी एंड, ठीक है। तो ये दोनों अलग अलग मैंने यहाँ पर लिख दिया। लिखने के बाद अब वैल्यूज़ पुट करते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा 3, x की जगह क्या आ जाएगा मेरे पास 3, ठीक है, और -5 और ये एब्सोल्यूट वैल्यू के सिंबल आ गया और यहाँ पे आ गया 4, ठीक है। पहले इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं, तो 3 3 था कितना हो जाएगा 9 माइनस 5 और ये एब्सोल्यूट वैल्यू के सिंबल और यहाँ पे आ जाएगा 4। इसके बाद 9 में से 5 गए तो कितने बच जाएंगे, 4 बच जाएंगे, पॉजिटिव वैल्यू बढ़ी है तो पॉजिटिव 4 और ये पॉजिटिव 4। तो अब आप देख सकते हैं कि ये जो है हमारी क्या साबित हो गई, हमारी ट्रू साबित हो गई। तो यहाँ पे आप लिख लीजिए ट्रू, या ना भी लिखेंगे तो भी काम चल जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद आगे अगर चलें दूसरी साइड पे, तो यहाँ पे 1 डिवाइड बाई 3 पुट करना था, तो 3x की जगह हम पुट कर लेते हैं 1 डिवाइड बाई 3 और इधर है -5, तो -5 लिखा, इधर जो है स्ट्रेट बार्स डाल दी, इधर 4 है तो 4 लिख लिया। 3 ऊपर नीचे है तो 3 3 से कैंसिल हो गया, पीछे बच गया 1 माइनस 5 और ये ऐसे एब्सोल्यूट वैल्यू के सिंबल आ गए, प्लस 4, -5 में से प्लस 1 चला जाएगा तो -4 हो जाएगा, तो -4 के आसपास एब्सोल्यूट वैल्यू के सिंबल, और -4 जो है आप किसी भी नंबर का एब्सोल्यूट वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होती है, तो यहाँ पे भी प्लस 4 आ जाएगा और इधर 4। तो अब आप देख सकते हो कि ये भी हमारी ट्रू साबित हो गई, ठीक है। तो ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है, ठीक है। तो दोनों हमारी ट्रू ट्रू साबित हो गई। तो अब मैं कह सकता हूँ कि ये दोनों जो हैं वो x के सोल्यूशन सेट हैं, ठीक है, या वो जो x की दो वैल्यूज़ मालूम करनी थी, ये दो वैल्यूज़ हैं, तो आप यहाँ पे लिख देंगे सोल्यूशन सेट। तो ये लिखा मैंने यहाँ पर सोल्यूशन सेट, ठीक है, और यहाँ पे मिडल ब्रैकेट एक लिख देंगे 3 नंबर था तो 3, और एक लिख देंगे 1 डिवाइड बाई 3 था तो 1 डिवाइड बाई 3, ठीक है। यहाँ पे 10 भी लिख सकते हैं लिहाजा, तो वो लिखने के मुख्तलिफ तरीके होते हैं। तो इस तरह से आपका ये पहला क्वेश्चन जो है वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक लाइन डालने की कोशिश करें तो ये मैंने एक लाइन भी दरमियान में डाल दी, तो ऐसे थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है साइड बाय साइड, थोड़ा सा हम अगले दफ़ा जो है स्ट्रेट नीचे ही करेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। लेकिन मेन चीज़ क्वेश्चन समझना था, तो क्वेश्चन आपने समझ लिया। तो क्वेश्चन में क्या चीज़ थी, मेन क्वेश्चन में ये चीज़ थी कि ये सोल्यूशन के पहले क्वेश्चन लिखा, क्वेश्चन में फिर एक बार इसे प्लस और एक बार इसे माइनस लिखा, प्लस माइनस लिखने के बाद दो x की वैल्यूज़ आ गई और इन x की वैल्यूज़ को जैसे 7.1 में चेक करते थे वैसे हमने यहाँ पर चेक कर लिया और इन दी एंड ये सोल्यूशन सेट लिख दिया। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चंस करते हैं। तो पार्ट नंबर 2 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले लिखा जाएगा इधर सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन को एक बार दोबारा उतार लेते हैं। तो क्वेश्चन है हमारे पास 1 डिवाइड बाई 2 और ये Absolute Value का सिंबल 3x plus 2 और ये और यहाँ पे आ जाएगा -4 is equal to 11, ठीक है। तो जब भी इस किस्म का क्वेश्चन आए तो आपने क्या करना होता है, पिछले क्वेश्चंस की तरह के जैसे x जो है वो एक तरफ रखते हैं और बाकी वैल्यूज़ जो हैं वो दूसरी तरफ लेकर चले जाते हैं। तो इधर भी कांस्टेंट नंबर जो है जैसे ये -4 इसको दूसरी तरफ लेकर चले जाएंगे। तो ये आपने लाजमी देखना है कि अगर कोई number without absolute value symbol के है तो उसको दूसरी तरफ लेकर चले जाओ। तो इसको दूसरी तरफ लेकर चले जाएँ तो 1 डिवाइड बाई 2 और यहाँ पे जो है 3x plus 2 वैसे का वैसा रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे आ जाएगा, सॉरी अब ये उधर चला जाएगा तो is equal to उधर जाके +4 हो जाएगा तो 11 प्लस 4 हो जाएगा। फर्दर आगे चलें तो 1 डिवाइड बाई 2 और यहाँ पे ये अभी भी वैसे का वैसा रहेगा 3x plus 2 is equal to, बल्कि आप इस स्टेप में मैं कर लेता हूँ, ठीक है, या चलो मैं आपको रफ अमल में बता दूंगा कि कैसे हुआ। तो ये आ जाएगा 11 4 15, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब ये हो जाएगा 3x plus 2 और ये यहाँ पे बार्स आ गई और इधर आ जाएगा 15 मल्टीप्लाई बाय 2। अब ये मल्टीप्लाई 2 कैसे आया, तो देखिए इस चीज़ को मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ ना कि इसको यहाँ मिटा के लिख लेता हूँ ताकि आपको, बल्कि लिखा हुआ है, देखिए इस चीज़ को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ कि 2, देखिए 1 डिवाइड बाय 2 है तो it's mean 1 जो है वो इस ऊपर वाले हिस्से के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है और 2 जो है वो इसके नीचे आके मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो इस चीज़ को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, ठीक है।
उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। जहाँ कुछ नहीं होता नीचे 1 होता है तो 2 1 से मल्टीप्लाई हो रहा है, 1 इससे मल्टीप्लाई हो रहा है, और फिर जो है अगले स्टेप में 2 जो है मैं इससे जाके मल्टीप्लाई करवा दूंगा, ठीक है। तो 15 से, जैसे कि मैं अगर यहाँ से 2 कर दूँ तो अब आप लोगों को समझ में आना चाहिए, अब तो ये पूरा स्टेप ही बन गया। तो देखिए इसके बाद जो है ये स्टेप है कि इसको नीचे लिखा और अगले स्टेप में इसको मल्टीप्लाई करवा दूंगा। तो इस तरह स्टेप बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, छोटी छोटी चीज़ों में इतने स्टेप नहीं डालने चाहिए, वक्त लगता है। तो सिंपल सी बात है, जब आप यहाँ पे पहुँचेंगे, ठीक है, इस स्टेप पर, तो आपको पता होना चाहिए कि इधर 2 डिवाइड हो रहा है तो दूसरी तरफ जाके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो इसलिए आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, 3x plus 2 और ये बार्स आ गई और यहाँ पे आएगा 15 मल्टीप्लाई बाय 2 आ गया, ठीक है। इसके बाद आगे अगर चलें तो 3x plus 2 और यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा 15 2 द कितना होता है, 30। अब जो है जैसे कि मैंने बताया था कि किसी भी नंबर या एक्सप्रेशन के आसपास अगर ऐसे बार्स डली हों, एब्सोल्यूट वैल्यू हो, तो उसको एक बार प्लस में लिख लेते हैं और एक बार माइनस में लिख लेते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ प्लस 3x plus 2, ठीक है, is equal to 30, और ठीक है यहाँ पे लिख सकता हूँ 3x minus, sorry plus है, 3x plus 2 is equal to 30। तो एक बार आप देखिए यहाँ पे प्लस के साथ लिख लिया और एक बार माइनस के साथ लिख लिया, ठीक है। उसके बाद प्लस से जो है अंदर जो है वैल्यूज चेंज नहीं होते, तो 3x plus 2 is equal to 30 ही रहेगा और इधर जो है बदल जाएगा। बल्कि मैं ऐसा नहीं कर रहा कि इसको अंदर ब्रैकेट ओपन कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, वो मेथड अपना रहा हूँ कि इस माइनस को जो है दूसरी तरफ लेकर चले जाओ। कैसे लेकर जाएंगे, पार्ट नंबर 1 के अंदर मैं बता चुका हूँ। तो ये ऐसे हो जाएगा 3x plus 2 is equal to minus 30, ठीक है। तो काफ़ी टीचर जो हैं इसके बाद जो है डायरेक्ट ये स्टेप लिख लेते हैं, जिसकी वजह से आपको ये लगता है कि ये प्लस 30 और माइनस 30 एक बार लिखते हैं, ठीक है। लेकिन एक्चुअली इसके पीछे कॉन्सेप्ट ये होता है कि जो ये एब्सोल्यूट वैल्यूज़ होती हैं ये एक बार प्लस में होती हैं और एक बार माइनस में होती हैं, क्योंकि दोनों से आंसर सेम आता है। इसी चीज़ को हम प्रूव भी करते हैं इसी क्वेश्चन के अंदर। तो आप चाहें तो समझ गए हो तो इस स्टेप को ना लिखिएगा, डायरेक्ट इसके बाद ये स्टेप लिख लीजिएगा, लेकिन कॉन्सेप्ट आप मैंने आपको बता दिए। आगे अगर चलें तो x की वैल्यूज़ एक तरफ रहती हैं, तो 3x is equal to 30 minus 2 आ जाएगा और इधर जो है 3x, sorry 3x है, 3x is equal to minus 30 minus 2 हो जाएगा, ठीक है, उधर जाके माइनस का हो जाएगा। फर्दर आगे चलें तो 3x is equal to 28 हो जाएगा और इधर चलें तो 3x is equal to minus 32 हो जाएगा, ठीक है। फर्दर आगे चलें तो 3 उधर जाके डिवाइड हो जाएगा, तो 28 डिवाइड बाय 3 और इधर x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वो आ जाएगी x is equal to minus 32 divide by 3, ठीक है। तो कैंसिल तो होते नहीं, इसलिए यही दो हमारे पास वैल्यूज़ रहेंगे। तो अब इनको हम क्या करेंगे, चेक कर लेंगे, ठीक है, कि क्या ये वैल्यू सही है या नहीं है। तो उसके लिए यहाँ पे चेक लिख लेते हैं। तो अब हम चेक कर रहे हैं, तो चेक करने के लिए क्वेश्चन जो है वो सबसे पहले लिखा जाता है दोबारा से। तो क्वेश्चन क्या था ऊपर देखना होगा हमें। तो ये मैंने क्वेश्चन देख लिया, क्वेश्चन देखने के बाद इधर लिख लेता हूँ। तो ये मैंने क्वेश्चन यहाँ पर लिख लिया, ठीक है। तो उसके बाद पहले इस वाले x को जो है इधर वेरीफाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिख देते हैं substituting x is equal to 28 divide by 3। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली कि इसे सब्सटीट्यूट कर रहे हैं, तो इसे सब्सटीट्यूट करें तो इधर आ जाएगा मेरे पास 1 डिवाइड बाई 2 वैसे का वैसा, और इधर जो है 3 था, 3 के साथ x है तो x की जगह आ जाएगा 28 डिवाइड बाई 3 ब्रैकेट क्लोज, और यहाँ पे प्लस था तो प्लस 2, और यहाँ पे बार्स हैं तो ये ऐसे स्ट्रेट बार्स डाल दी, ठीक है। उसके बाद क्या था -4, तो यहाँ पे -4 is equal to 11। तो आप देख सकते हो इसके अंदर मैंने 28 डिवाइड बाई 3 को पुट कर दिया। उसके बाद ये 3 ऊपर नीचे ये कैंसिल हो जाएगा, पीछे बढ़ जाएगा 1 डिवाइड बाई 2, और यहाँ पे आ जाएगा 28 प्लस 2, साथ में ये दो बार्स हैं तो बार्स डाल दी, -4 is equal to 11। उसके बाद फर्दर आगे चलें तो ये हो जाएगा 1 डिवाइड बाई 2, और 28 और 2 कितना हो जाएगा 30, तो इधर आ जाएगा 30 minus 4 is equal to 11। अब किसी भी नंबर की Absolute Value जो होती है वो हमेशा पॉजिटिव ही होती है, तो 1 डिवाइड बाई 2, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये मल्टीप्लाई हो रहा है इसके साथ तो मल्टीप्लाई बाय पॉजिटिव 30 आ जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा पॉजिटिव 30। उसके बाद यहाँ पे -4 था is equal to 11 हो गया, तो 2 1 ज़ा 2, 2 5 ज़ा 10, तो ऊपर आ गया 15, 15 1 ज़ा 15 होता है, तो यहाँ पे आ जाएगा 15 minus 4 is equal to 11, और 15 में से 4 गया तो 11 is equal to 11, और ये हमारी जो है वो ट्रू साबित हो गई, ठीक है। यानी ये जो 28 डिवाइड बाई 3 जो है ये सही वैल्यू साबित हो गई। इसके बाद जो है दूसरी की तरफ चलते हैं, तो दोबारा से जो है क्वेश्चन लिखते हैं। क्वेश्चन लिखने के बाद ये जो वैल्यू है 32 डिवाइड बाई 3 इससे पुट करते हैं। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं, तो ये स्टेटमेंट लिख ली, now substituting x is equal to -32 divide by 3, तो इसके क्वेश्चन के अंदर पुट करना है, तो यहाँ पे क्वेश्चन लिख लेते हैं। तो ये मैंने क्वेश्चन लिख लिया। क्वेश्चन लिखने के बाद इसके अंदर पुट करें तो यहाँ पे आ जाएगा 1 डिवाइड बाई 2, और यहाँ पे बार और 3x की जगह कितना आ जाएगा -32 डिवाइड बाय 3 ब्रैकेट क्लोज, साथ में प्लस 2 है तो प्लस 2 बार आ जाएगी -4 is equal to 11, ठीक है। अब जो है इसको भी वैसे फर्दर बढ़ाएंगे, 1 डिवाइड बाय 2, 3 3 से कैंसिल, तो अंदर आ जाएगा -32 प्लस 2 और ये बार -4 is equal to 11 आ जाएगा, ठीक है। फर्दर आगे चलें तो ये हो जाएगा 1 डिवाइड बाय 2, 32 में से 2 गया तो -30 बच जाएगा, तो -30 और ये एब्सोल्यूट वैल्यू के symbol -4 is equal to 11। Further आगे चलें तो 1 डिवाइड बाई 2, -30 की एब्सोल्यूट वैल्यू भी 30 ही होगी और ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो इसलिए multiply 30 -4 is equal to 11 और ये 2 15 ज़ा 30 होता है तो यहाँ पे 15 आ गया, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा 15 - 4 is equal to 11 और यहाँ पे आ जाएगा 11 is equal to 11। तो ये भी हमारी क्या साबित हो गई, ये भी हमारी ट्रू साबित हो गई। तो इसलिए अब मैं यहाँ पर सोल्यूशन सेट लिख सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिख दूँगा 10 सोल्यूशन सेट। तो ये लिख लिया 10 सोल्यूशन सेट। सोल्यूशन सेट क्या है, एक वैल्यू थी हमारे पास क्या 28 डिवाइड बाय 3, तो यहाँ पे 28 डिवाइड बाय 3 और दूसरी -32 डिवाइड बाय 3 थी और ये लिख लिया और ये फुल स्टॉप डाल दिया। तो इस तरह से आप जो है हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा है लेकिन आसान है, उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। अगले की तरफ चलते हैं। तो पार्ट नंबर 3 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले इधर लिखा जाएगा सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद आप एक बार क्वेश्चन को दोबारा उतार लेंगे। तो क्वेश्चन है 2x + 5 is equal to 11 और यहाँ पे एब्सोल्यूट वैल्यू का सिंबल है तो वो मैंने डाल दिया। अब हम क्या करेंगे, किसी भी एब्सोल्यूट वैल्यू जो है उसे हम पॉजिटिव के साथ भी लिखते हैं और नेगेटिव के साथ भी लिखते हैं, क्योंकि दोनों से जो है आंसर सही साबित होता है। तो एक बार हम इसे पॉजिटिव के साथ लिख लेते हैं तो 2x + 5, ठीक है, इधर आ जाएगा प्लस, इधर आ जाएगा 11 और इधर लिख लेते हैं हम 2x + 5, ठीक है, ब्रैकेट और इधर 11 और इधर माइनस डाल लेते हैं। तो एक बार प्लस के साथ एक बार माइनस के साथ। अब जो है यहाँ पर लिखेंगे 2x + 5 is equal to 11, क्योंकि बाहर प्लस है तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, और यहाँ पे आ जाएगा। और इस माइनस को उठा के हम दूसरी तरफ भी लेकर जा सकते हैं, तो दूसरी तरफ ले जाते हैं क्योंकि इधर ओपन करेंगे तो ज़्यादा मुश्किल रहेगा बजाय इसके कि 11 को माइनस बना देते हैं। तो ये हो जाएगा 2x + 5 is equal to -11। ये इधर कैसे गया, आप सिंपल ये कि इधर भी -1 से डिवाइड करवा दो, इधर भी -1 से करवा दो, ये इससे कैंसिल हो जाएगा। तो इस तरह मैंने डायरेक्ट लिख दिया। तो टीचर्स जो हैं इसके बाद डायरेक्ट ये वाला स्टेप करते हैं, बार बार इसलिए बता रहा हूँ कि कौन सा बच्चा कौन सा सवाल देखेगा पता नहीं है। तो बहरहाल इसके बाद मैंने ये लिख दिया। अब इसको आगे कैसे करेंगे, x की वैल्यूज़ एक तरफ रखते हैं तो 2x is equal to 11 minus 5 हो जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा 2x is equal to -11 और -5 हो जाएगा। और इधर 2x is equal to 11 में से 6, तो यहाँ पे आ जाएगा 6 और इधर जो है वो 2x 11 और 5 कितने होते हैं, वो 16 हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों माइनस किया तो -16 आ गया, ठीक है। x जो है अकेला रखना है तो 2 इधर आके डिवाइड हो जाएगा तो 6 डिवाइड बाई 2 हो जाएगा, और इधर जो है x is equal to -16 divide by 2 हो जाएगा। तो 2 3 द 6 होता है, तो x की वैल्यू इधर से निकल के आएगी 3 और इधर से x की वैल्यू निकल के आएगी 2 8 द 16 होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे काट दो और ये आ जाएगा -8, ठीक है। तो दो x की वैल्यूज़ आ गई। अब इन x की वैल्यूज़ को जो है चेक करना होगा कि सही है या नहीं, तो हेडिंग लिख देता हूँ। तो ये लिख दिया हेडिंग। हेडिंग लिखने के बाद इसको जो है हमने पुट करना है क्वेश्चन के अंदर, तो क्वेश्चन हमें चाहिए, तो ये रहा हमारा क्वेश्चन, इसको मैं नीचे लिख लेता हूँ यहाँ पर। तो ये मैंने क्वेश्चन लिख लिया। क्वेश्चन लिखने के बाद क्या सब्सटीट्यूट करने जा रहे हैं हम, 3, तो स्टेटमेंट लिख लेता हूँ। तो ये लिख लिया, now substituting x is equal to 3, तो 2 की जगह जब मैं 3 पुट करूँगा तो यहाँ पे 3 आ जाएगा, प्लस 5, आसपास बार्स हैं तो बार्स डाली, इधर 11, तो 3 2 the 6 plus 5 हो जाएगा, बार्स रही, ये आ गया 11, तो 6 और 5 कितने होते हैं 11, तो यहाँ भी 11 आ गए, ठीक है। और ये बार्स आ गई और इधर भी 11, तो अब 11 का जो Absolute Value है वो भी 11 ही होता है, 11 ही होता है, तो 11 is equal to 11 आ गया। तो ये हमारी जो है वो ट्रू साबित हो गया। इसके बाद जो है अब हम x is equal to -8 को जो है उसको चेक करेंगे, तो स्टेटमेंट लिख लेता हूँ। तो ये लिखा now substituting x is equal to -8 और इसके अंदर जो है -8 पुट करना है, तो क्वेश्चन आपको यहाँ पे ही नज़र आ रहा है, ठीक है। या क्वेश्चन लिख लेता हूँ दोबारा, तो अब आप ऊपर से देख के देख सकते हैं। तो क्वेश्चन था हमारा 2x, तो ये मैंने कॉपी पेस्ट ही कर लिया, तो ये हमारा क्वेश्चन आ गया। -8 इसमें पुट करें तो कितना हो जाएगा, तो 2 into -8 plus 5, ये आ गया Absolute Value के सिंबल is equal to 11, तो -8 टू the 16 होता है, तो -16 प्लस 5, ये सिंबल आ गए और ये 11, तो 5 16 में से 5 गया तो 11 बन जाएगा, तो -11 की Absolute Value आ जाएगी, तो -11 की Absolute Value भी पॉजिटिव ही होती है, तो 11 is equal to 11 आ जाएगा। तो ये हिस्सा भी जो है हमारा ट्रू साबित हो गया। तो चलिए यहाँ पे आंसर लिख देते हैं। तो ये लिख दिया the solution set is, solution set क्या हो जाएगा, दो वैल्यूज़, एक क्या थी हमारे पास, एक थी हमारे पास 3 और दूसरी थी हमारे पास -8, ठीक है। तो ये 3 -8 लिख दिया, तो इसके साथ ही क्वेश्चन आपका ख़त्म हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन जो है वो भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो पार्ट नंबर 4 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करूँ तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर लिखा जाएगा सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन को दोबारा उतारें तो 3 प्लस 2x था इधर, तो ये 3 प्लस 2x लिख दिया। इधर जो है 6x minus 7 था तो 6x minus 7 लिख दिया। तो अब इससे फर्दर आगे कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखिए ये थोड़ा सा मुख्तलिफ क्वेश्चन है पिछले क्वेश्चन से, क्योंकि इधर दोनों तरफ एब्सोल्यूट वैल्यू के सिंबल हैं, लेकिन हम करेंगे वैसे ही, कोई ज़्यादा फ़र्क इसमें है नहीं। मैं सॉल्व करूँगा तो आपको समझ में आएगा। ये जो पहला आपका लेफ्ट हैंड साइड है, इसको एक बार प्लस के हिसाब से लिख लो, एक बार माइनस के हिसाब से लिख लो। तो जैसे हम अभी तक करते आए हैं, तो यहाँ पे 3 + 2x लिखा, ठीक है, और यहाँ पे ब्रैकेट डाल दिया, और इधर क्या था 6x - 7 वैसे का वैसा, ठीक है। तो इसी तरह यहाँ पे और लिख लो, और यहाँ पे भी 3 + 2x लिखा, ठीक है, और इधर जो है 6x - 7 without absolute value के लिख लोगे, ठीक है। अब क्योंकि एक के हिसाब से ही हम सॉल्व करेंगे, तो एक बार ये प्लस का लिखते थे और एक बार माइनस का लिखते थे, तो हमने ऐसे ही कर लिया, एक बार इसको प्लस का लिख लिया और एक बार इसको माइनस का लिख लिया। तो इसमें क्या फ़र्क हुआ, कुछ भी फ़र्क नहीं है, बस इस वाले को विदाउट एब्सोल्यूट वैल्यू के आपने लेके चलना है, ठीक है। और इधर जब चलते आ रहे थे कि ये पॉजिटिव वैल्यू भी हो सकती है, नेगेटिव वैल्यू भी होती है, तो एक एंड को लेकर चलोगे, दूसरा आप साथ साथ पिछले क्वेश्चंस की तरह ही लेकर चल लोगे। तो अब इस चीज़ को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, 3 + 2x वैसे का वैसा, बाहर प्लस है तो यहाँ पे आ जाएगा 6x - 7, और यहाँ पे हमारा और, अब देखिए यहाँ पे माइनस है तो मैं इसको इधर भी शिफ्ट करके कर सकता हूँ ना, जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था। इधर भी -1 से, सॉरी इधर भी -1 से डिवाइड करवा दूंगा, इधर भी -1 से डिवाइड करवा दूंगा, तो ये -1 इसको कैंसिल कर देगा और इधर जो है वो फिर माइनस आ जाएगा, ठीक है। I hope के 7.1 के अंदर भी ये चीज़ें बताई थी मैंने, तो आप लोगों को समझ में आई होंगी। तो मैं क्या कर देता हूँ, 3 + 2x is equal to -6x - 7, ठीक है। तो अब ब्रैकेट ज़रूर डालेंगे इधर, क्योंकि बाहर माइनस है तो अंदर वाली वैल्यूज़ चेंज हो जाएंगे, ठीक है। जब भी बाहर माइनस होता है तो ब्रैकेट ज़रूर डालते हैं, ठीक है, अदरवाइज़ नहीं डालते। तो क्या फ़र्क आया, फ़र्क ये आया कि इसके बाद लोग डायरेक्ट जो है ये वाली स्टेप कर देते हैं कि एक बार इसको प्लस के हिसाब से कर लेंगे, एक बार इसको माइनस के हिसाब से कर लेंगे, लेकिन हम प्रॉपर वे से करते आ रहे हैं, तो आप ये स्टेप भी लिख दोगे तो कोई मसला है नहीं, और डायरेक्ट अगर ये इसके बाद लिख दो समझ में आ गई तो आप ऐसे भी कर सकते हो। बहरहाल अब आसान सा है, x की वैल्यूज़ को एक तरफ कर दो, तो 2x इधर रहने देते हैं, उधर से 6x लेकर आएंगे तो इधर माइनस का हो जाएगा प्लस 6x आके, और इधर से ये 3 जो है उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस की जगह माइनस का हो जाएगा, तो -3 -7 पहले से मौजूद है। ये दरमियान में और चल रहा है तो और लिख दिया, इधर भी 2x लिख लेते हैं, और इधर एक स्टेप पहले अभी यानी कि ब्रैकेट्स ओपन होंगी, ठीक है, तो ये अभी 3 + 2x ही लिखा रहने देते हैं, और इधर बाहर माइनस है तो अंदर वाली वैल्यूज़ चेंज हो जाएंगी, तो प्लस 6x जो है वो -6x हो जाएगा और -7 जो है वो +7 हो जाएगा। इसके बाद फर्दर आगे चलें तो ये 6 में से 2 गए तो -4x हो जाएगा, और 3 और 7 कितना होता है 10, तो दोनों वैल्यूज़ माइनस की हैं तो -10 हो जाएगा, और ये यहाँ पे और आ गया। अब 2x इधर रहने देते हैं, 6 माइनस 6x इधर आके प्लस 6x हो जाएगा, तो प्लस 6x लिख लिया। इधर जो है प्लस 7 था और साथ में प्लस 3 इधर आके माइनस 3 हो जाएगा, तो माइनस 3 हो गया। इसके बाद जो है x is equal to minus 10 divide by minus 4 हो जाएगा, माइनस 4 को इधर ला के डिवाइड करवा दो इस वाले को। और इधर अगर चलें तो इधर क्या हो जाएगा, 6 और 2 8x is equal to 7 और 3, 7 में से 3 गए तो कितने बच गए 4, तो यहाँ पे आ जाएगा 4, ठीक है। फर्दर आगे इसको लेकर चलें तो माइनस माइनस से कैंसिल और ये 2 2 द 4 और 2 5 ज़ 10, तो x is equal to आ गया पॉजिटिव 5 डिवाइड बाई 2। और यहाँ पे अगर चलें तो x is equal to आ जाएगा किसके, 4 डिवाइड बाई 8 के, तो 4 1 ज़ा 4, 4 2 द 8, तो यहाँ पे x की वैल्यू आ जाएगी 1 डिवाइड बाई 2। तो अब आप देख सकते हैं ये दो हमारे पास x की वैल्यूज़ आ गई। तो अब इसको चेक कर लेते हैं। चेक करने के लिए अब हम क्या करेंगे, इधर हेडिंग लिख लेते हैं, लेकिन क्वेश्चन भी लिखना होगा। तो हम ऐसा करते हैं, पहले हेडिंग लिख लेते हैं फिर क्वेश्चन लिखते हैं। तो ये मैंने हेडिंग लिख ली चेक, और इसके नीचे साथ में क्वेश्चन भी लिख लिया ताकि वैल्यूज़ पुट कर सकें। तो इसको सब्सटीट्यूट करना है 5 डिवाइड बाई 2 को, तो मैं यहाँ स्टेटमेंट भी लिख लेता हूँ। तो ये लिख दिया substituting x is equal to 5 divide by 2। In original equation भी आगे लिख सकते हैं या इतना भी काफ़ी रहेगा। तो चलिए पुट करते हैं वैल्यूज़। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास क्या, 3 था तो 3 प्लस 2 x की जगह क्या आ जाएगा 5 डिवाइड बाई 2, तो यहाँ पे आ जाएगा 5 डिवाइड बाई 2 ब्रैकेट क्लोज, और ये हमारे पास आ गया बार्स, ठीक है। आगे अगर चलें तो यहाँ पे भी 6 था, 6 के बाद 5 डिवाइड बाई 2, ठीक है, उसके बाद माइनस 7 और यहाँ पे आ गई हमारे पास बार्स, ठीक है। आगे अगर चलें तो अब हम ये हो जाएगा 3 2 2 से कैंसिल, तो प्लस 5, ये आ गई हमारे पास बार। इधर अगर चलें तो 2 3 द 6 3 5 3 द कितना हो गया 15, तो 15 माइनस 7 और ये आ गई हमारी बार्स। उसके बाद 5 और 3 कितना होता है 8, तो ये आ गया 8। इधर 15 में से 7 गए तो कितना आ जाएगा 8, तो यहाँ पे भी 8 आ जाएगा पॉजिटिव। तो इन दी एंड 8 की भी Absolute Value 8 होती है और इसकी भी 8 होती है, तो ये एक ट्रू स्टेटमेंट हो गई, ठीक है। इसके बाद जो है हम सब्सटीट्यूट करेंगे किसको, x is equal to 1 divide by 2 को। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ स्टेटमेंट। तो ये लिख लिया substituting x is equal to 1 divide by 2। Question लिखते हैं वैल्यू पुट करने के लिए। तो ये मैंने यहाँ पर क्वेश्चन भी लिख लिया। तो 1 डिवाइड बाई 2 इसके अंदर पुट करें तो 3 प्लस 2 इंटू 1 डिवाइड बाई 2, ठीक है, और ये हमारे पास बार्स आ गई। इसके बाद इधर भी चले तो 6 इंटू 1 डिवाइड बाई 2 और माइनस 7 और ये आ गई यहाँ पर बार्स। फर्दर आगे चलें तो 2 2 से कैंसिल हो जाएगा तो 3 प्लस 1 आ जाएगा इधर, ठीक है, और इधर जो है 2 3 द 6 होता है तो 3 1 ज़ा 3 माइनस 7 आ जाएगा, ठीक है। तो 3 और 1 कितना होता है 4, 4 की Absolute Value, और इधर जो है माइनस 7 में से प्लस 3 गए तो माइनस 4 बच जाएगा, तो माइनस 4 की Absolute Value. दोनों की Absolute Value जो है Absolute value किसी भी नंबर की जो है वो पॉजिटिव ही होती है, that's why के यहाँ पे 4 ही आ जाएगा। तो ये स्टेटमेंट भी जो है हमारी ट्रू साबित हो गई। तो यहाँ पे अब कंक्लूजन लिख लेते हैं। तो ये लिखा 10 सोल्यूशन सेट, सोल्यूशन सेट कितना आ गया, वो आ गया एक तो हमारे पास 1 डिवाइड बाई 2 था और एक 5 डिवाइड बाई 2 था। तो यहाँ पे लिख लेते हैं 5 डिवाइड बाई 2 एंड 1 डिवाइड बाई 2, ठीक है। तो इसके साथ ही ये क्वेश्चन भी आपका ख़त्म हो गया। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन जो है वो भी समझ में आ गया होगा। अगले की तरफ चलते हैं। तो पार्ट नंबर 5 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए इधर भी सबसे पहले तो सोल्यूशन लिखा जाएगा। सोल्यूशन लिखने के बाद अब हमें क्या करना है, क्वेश्चन को दोबारा से उतारें तो x plus 2 और ये हमारे पास एब्सोल्यूट वैल्यू के symbol -3 is equal to 5 minus x plus 2 और ये एब्सोल्यूट वैल्यू का सिंबल आ गया, ठीक है। अब अगर इसमें हम क्या करेंगे, देखिए कि अगर किसी इक्वेशन के अंदर कांस्टेंट भी हो और वेरिएबल वाली एक्सप्रेशन भी हो तो आप क्या करेंगे, वेरिएबल वाली को एक तरफ कर लेंगे और कांस्टेंट को एक तरफ कर लेंगे। तो हम क्या करेंगे, इसको उठा के इधर ले आते हैं और इस 3 को उठा के इधर ले जाते हैं, तो दोनों एक तरफ हो जाएंगे तो हमारा काम आसान हो जाएगा, क्योंकि एक तरफ x की वैल्यू होती है और एक तरफ कांस्टेंट नंबर ही होता है हमारे पास। तो मैं आपको अरेंज करके दिखाता हूँ इन्हें। तो अरेंज करके दिखाऊँ तो यहाँ पे अब मैं लिखूँगा x plus 2 और ये एब्सोल्यूट वैल्यू का सिंबल और इधर से ये माइनस का है, ठीक है, तो इधर आके क्या हो जाएगा पॉजिटिव, तो यहाँ पे मैं लिख लूँगा प्लस दोबारा से x plus 2, ठीक है, इक्वल का साइन, इधर 5 पहले से मौजूद है, ठीक है, तो पॉजिटिव ही रहेगा, इधर से -3 दूसरी तरफ लेकर जाएंगे तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो इधर पॉजिटिव 3 आ जाएगा। अब आप देखिए ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 2x plus 2 के, ठीक है, जैसे a plus a होता है तो ये कितना हो जाता है, 2a हो जाता है, ठीक है। इसी तरह ये पूरा और ये पूरा, इनके साथ क्या है, यहाँ पर 1 मौजूद है दोनों के साथ, तो 1 1 2 हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ भी समझ में आ जाएगी आप लोगों को। तो 2 हो गया और 5 और 3 कितने होते हैं, 8, तो यहाँ पे हमने 8 लिख लिया। अब जो है एब्सोल्यूट वैल्यू को अब देखिए इधर जो है ये 2 क्या हो रहा है डिवाइड, तो उधर जाके क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई। दूसरे लफ्ज़ में ऐसे भी समझ सकते हो, इधर भी 2 से डिवाइड कर दो, इधर से 2 से डिवाइड कर दो, तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा। तो आप किसी भी तरह समझो इसको, मैंने दोनों तरह से बता दिया। तो 2 जब उधर जाएगा तो x plus 2 इधर बच जाएगा और इधर हो जाएगा 8 डिवाइड बाय 2। कैंसिल करते हैं, 2 4 ज़ा कितना होता है 8, तो यहाँ पे 4 आ गया, तो पीछे क्या बच जाएगा x plus 2 और ये एब्सोल्यूट वैल्यू के सिंबल और यहाँ पे आ जाएगा 4। तो ये हमारे पास क्वेश्चन आ गया। तो इसको जो है अब हम जैसे सॉल्व करते थे वैसे ही सॉल्व कर लेंगे। एक बार इसको कर लेते हैं x plus 2 को पॉजिटिव के साथ, ठीक है, और एक बार कर लेते हैं यहाँ पर और लिख के नेगेटिव के साथ x plus 2, ठीक है, ये नेगेटिव आ गया, is equal to 4। अब साइन को शिफ्ट कर देते हैं इधर, तो x plus 2 is equal to 4 ही रहेगा क्योंकि बाहर प्लस है, और इधर जो है माइनस को दूसरी तरफ ले जाते हैं x plus 2, ताकि आप अपने टीचर्स के मेथड से भी इसको रिलेट कर सको। आप डायरेक्ट इसके बाद ये स्टेप भी लिख सकते हो, लेकिन मैं क्योंकि कॉन्सेप्चुअल चीज़ें लेके चल रहा हूँ तो that's why ये स्टेप हर क्वेश्चन में डाल ही रहा हूँ। तो अब जो है आसान है, 2 को उधर ले जाओ तो 4 माइनस 2 हो जाएगा, इधर चलें तो x is equal to -4 minus 2 हो जाएगा, इधर जो है x is equal to 4 में से 2 गया तो 2 बच जाएगा, और इधर जो है x is equal to 2 और 4 कितने होते हैं 6, तो -6 आ जाएगा। तो ये दो हमारे पास x की वैल्यूज़ आ गई। अब जो है इनको हम चेक कर लेते हैं। तो चेक के बाद जो है हमें क्वेश्चन भी देखना होगा। क्वेश्चन हमारा ये वाला था, तो इसको जो है चलो यहाँ पर लिख लेते हैं। तो ये मैंने क्वेश्चन लिख लिया। क्वेश्चन लिखने के बाद स्टेटमेंट लिख देते हैं कि ये वाली वैल्यू जो है सब्सटीट्यूट कर रहे हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख लिया। स्टेटमेंट लिखने के बाद वैल्यूज़ पुट करें तो 2 प्लस 2 हो जाएगा, और ये यहाँ पे एब्सोल्यूट वैल्यू का symbol -3 is equal to 5 minus यहाँ पे भी 2 प्लस 2 हो जाएगा एब्सोल्यूट वैल्यू का सिंबल। तो ये हो जाएगा 4 एब्सोल्यूट वैल्यू का symbol -3 is equal to 5 minus और यहाँ पे आ जाएगा 4। फर्दर आगे चले तो 4 की एब्सोल्यूट वैल्यू 4 ही होती है तो 4 माइनस 3 हो जाएगा, इधर 5 माइनस 4 की एब्सोल्यूट वैल्यू 4 ही होती है तो 4 हो जाएगा। 4 में से 3 गया तो पीछे 1 बच जाता है, और 5 में से 4 गया तो फिर भी पीछे 1 बच जाता है। तो ये स्टेटमेंट जो है हमारी ट्रू साबित हो गई। इसके बाद जो है इसको चेक कर लेते हैं। तो इसके लिए दोबारा नीचे क्वेश्चन लिखते हैं, बल्कि पहले स्टेटमेंट लिख लेते हैं। दूसरी वैल्यू क्या आती है हमारे पास -6, तो यहाँ पे आ जाएगा x is equal to -6, ठीक है। क्वेश्चन लिख लेते हैं। तो ये आ गया हमारा क्वेश्चन। वैल्यूज पुट करें तो -6 पुट करना है, तो यहाँ पे आ जाएगा -6 प्लस 2 और ये एब्सोल्यूट वैल्यू -3 7 है, तो यहाँ पे आ जाएगा 5 माइनस -6 प्लस 2 और ये सिंबल। -6 में से 2 गए तो -4 बच जाएगा और ये absolute value -3 is equal to 5 minus इधर भी कितना बच जाएगा -4 बच जाएगा और ये लाइन आ जाएगी। -4 की एब्सोल्यूट वैल्यू भी 4 होती है तो 4 माइनस 3 हो जाएगा और 5 माइनस -4 की एब्सोल्यूट वैल्यू 4 होती है तो यहाँ पे भी 4 आ जाएगा। 4 में से 3 गया 1 और यहाँ पे भी 4, 5 में से 4 गया तो 1, तो ये स्टेटमेंट भी हमारी ट्रू साबित हो गई। तो इसके बाद जो है यहाँ पे कंक्लूजन लिख लेते हैं। The solution set is, तो सोल्यूशन सेट क्या आया हमारे पास, एक वैल्यू थी 2, एक थी -6, तो यहाँ पे आ जाएगा 2 और -6 और ब्रैकेट क्लोज। तो इसके साथ ही ये क्वेश्चन जो है वो ख़त्म हो गया। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो पार्ट नंबर 6 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले लिखा सोल्यूशन, सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन लिखें तो 1 डिवाइड बाय 2 और यहाँ पे x plus 3 है और प्लस 21 है और इधर जो है वो 9 आ गया, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, जो कांस्टेंट होता है तो उसको दूसरी तरफ ले जाते हैं अगर इधर मौजूद हो तो। यहाँ पे आ जाएगा 1 डिवाइड बाई 2 वैसे का वैसा, x plus 3, इधर आ जाएगा माइनस 21 प्लस 9। अब जो है 2 इधर जो है वो डिवाइड हो रहा है तो दूसरी तरफ जाके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो चलो अगले स्टेप में कर लेते हैं। तो 1 डिवाइड बाई 2 x plus 3 और 21 में से 9 गए तो कितने बच गए, 12, तो इधर आ जाएगा माइनस 12, ठीक है। अब 2 उधर जाके मल्टीप्लाई करवा देते हैं तो x plus 3 और इधर आ जाएगा मेरे पास माइनस 12 मल्टीप्लाई बाय 2, तो कितना आ जाएगा x plus 3 is equal to 12 to the कितना होता है 24, तो माइनस 24 आ जाएगा, ठीक है। तो अब ये क्वेश्चन जो है वो आगे सॉल्व नहीं हो सकता क्योंकि इसका सोल्यूशन मुमकिन नहीं है, क्योंकि जो भी Absolute Value होती है उसका जो रिज़ल्ट होता है, ठीक है, वो मैंने आपको बताया था वो हमेशा पॉजिटिव में होता है, जबकि यहाँ पे इसका रिज़ल्ट जो है वो किस में आया, माइनस 24 में। तो जैसे पहले क्वेश्चन में आपने देखा था कि Absolute Value का माइनस साइन के साथ जो है वो सोल्यूशन मुमकिन नहीं होता, पॉसिबल नहीं होता, that's why के वही वाली बात यहाँ पर है। तो ये माइनस नहीं होनी चाहिए थी, तो इसलिए मैं यहाँ पे कंक्लूजन लिख देता हूँ। तो ये मैंने यहाँ पर स्टेटमेंट लिख दी, value of absolute is never negative, absolute value जो है वो कभी भी नेगेटिव नहीं होती, so solution is not possible, solution जो है इसका पॉसिबल नहीं होगा। तो पार्ट नंबर 6 जो है वो इतना ही रहेगा। पार्ट नंबर 7 की तरफ चलते हैं। तो पार्ट नंबर 7 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले लिखा जाएगा यहाँ पर सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन को दोबारा से लिखूँ तो 3 - 5x divide by 4 आ जाएगा, ये Absolute Value आ गई इनकी, और -1 divide by 3 is equal to 2 divide by 3 हो गया, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले हम इस जो कांस्टेंट होता है इसको दूसरी तरफ ले जाते हैं और एक तरफ Absolute Value वाली एक्सप्रेशन को ही रखते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा 3 - 5x divide by 4 वैसे का वैसा, ठीक है, और इधर जो है वो आ जाएगा 2 डिवाइड बाय 3 माइनस इधर आके प्लस हो जाएगा 1 डिवाइड बाय 3, ठीक है। तो फर्दर आगे चलेंगे तो 3 - 5x divide by 4 ये वैसे का वैसा, और इधर चलेंगे तो एलसीएम आ जाएगा, तो दोनों डिनोमिनेटर 3 हैं तो 3 एलसीएम आ जाएगा। जब भी ये और ये सेम होता है तो ऊपर वाला नंबर वैसे का वैसा आता है, तो इधर 2 आ जाएगा और इधर भी सेम है नीचे वाले डिनोमिनेटर्स तो ऊपर 1 आ जाएगा। फर्दर आगे चलें तो 3 - 5x हो गया और डिवाइड बाय नीचे 4 आ गया, ये Absolute Value के सिंबल आ गए और इधर 3 डिवाइड बाय 3 आ जाएगा। तो 3 1 जा कितना होता है, 3 होता है, तो यहाँ पे दोबारा से 3 माइनस 5x हो जाएगा, डिवाइड बाय नीचे 4 हो जाएगा, ये स्ट्रेट लाइंस आ गई और इधर आ जाएगा 1, ठीक है। तो इस तरह से बात यहाँ तक पहुँच गई। अब इसके आगे क्या करेंगे, इसके आगे देखिए आप ऐसे करते थे कि एक बार इसको कर लेंगे plus 3 minus 5x divide by 4, ठीक है, और इधर आ जाएगा 1, यहाँ पे लिखेंगे और 3 माइनस 5x divide by 4 और इधर एक बार आ जाएगा माइनस, ठीक है, इधर आ जाएगा प्लस और इधर आ जाएगा 1। और फिर अगले स्टेप में आप क्या करते थे, ये तो वैसे का वैसा रह जाएगा, 3 minus 5x divide by 4 is equal to 1, दरमियान में और इधर वाला माइनस जो है दूसरी तरफ भी लेके जाया जा सकता है, ये भी आप लोग सीख चुके हो। तो इधर क्या हो जाएगा, 3 minus 5x divide by 4 is equal to minus 1, ठीक है। तो अब आप लोगों को ये चीज़ अच्छे से समझ में आ चुकी होगी, 7 क्वेश्चन कर लिए कि एक्चुअली में जो प्लस माइनस है वो इसलिए होता है कि Absolute Value जो है वो प्लस के साथ भी ठीक हो जाती है, माइनस के साथ भी ठीक हो जाती है। तो इक्वेशन में हम प्लस माइनस जो है, जैसे कि इधर माइनस हो तो इधर लगा सकते हैं, ठीक है। जैसे कि इस बात को, यानी ये चीज़ अगर यहाँ तक समझ में आ गई तो आप इस स्टेप को मिस कर दें, क्योंकि इससे क्वेश्चन जो है वो लंबा हो रहा है, ठीक है। तो आप लिख दो तो कोई मसला नहीं है, लेकिन चेक करने वाले जो है हमारे यहाँ कहते हैं कुछ ना कुछ। तो इसके बाद डायरेक्ट जो है आप ये भी लिख दो, अगर इसके साथ मुतमईन हो तो आप ये भी लिख दीजिएगा। लेकिन मेरा कहने का मतलब ये है कि पिछले 7 क्वेश्चन हमने कर लिया, अब हमें पता ही चल गया बार बार इस चीज़ का कि इधर माइनस हो तो इधर भी लिख सकते हैं। तो हम क्यों इस चीज़ को हम इतना ज़्यादा बर्डन माइंड पे डालें, इस हिस्से को मिटा देते हैं। मिटाने के बाद डायरेक्ट जो है हम इस हिस्से को लिख लेते हैं, ठीक है। तो इससे जो होगा आप वक्त भी कम लगेगा और आपको पता भी चल जाएगा। और इसमें आपको क्या चीज़ देखनी होती है कि ये एक बार प्लस हो रहा था, एक बार माइनस हो रहा था, और इधर का माइनस जो है मैंने इधर शिफ्ट कर दिया। अच्छा, इस चीज़ को हम थोड़ा सा वक्त लगेगा, लेकिन इसको हम ऐसे भी इसको देख सकते हैं। देखें, एक बार प्लस लिखते थे और एक बार माइनस लिखते थे, ठीक है। तो इसको अगर इकट्ठा लिखना हो तो मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ ना। इसको मैं अगर यहाँ से मिटा दूँ, इसको मिटाने के बाद मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ प्लस माइनस। जैसे प्लस माइनस 2 का मतलब क्या होता है कि ये वैल्यू एक बार प्लस के साथ है और एक बार जो है वो माइनस के साथ है। तो ठीक इसी तरह इस वाली वैल्यू को हम एक बार प्लस के साथ लिखते हैं और एक बार माइनस के साथ लिखते हैं, तो 3 माइनस 5x हो गया, डिवाइड बाय 4 हो गया, ठीक है, और is equal to 1। तो इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, लिखने का मुख्तलिफ तरीका होता है, और इसको हम अलग अलग भी लिख सकते थे, जैसे अभी मैंने मिटाया। तो यहाँ पे लिखने की वजह क्या है कि मैं आपको एक ये बात बताना चाहता हूँ, क्या चीज़, कि अगर देखिए इधर प्लस माइनस है, अगर इस प्लस माइनस को इक्वेशन के मैं इधर डाल दूंगा तब भी ये ठीक ही हो जाएगा। जैसे अगर मैं कर दूँ इधर 3 - 5x divide by 4 is equal to plus minus 1, तो ये अभी भी बिल्कुल ठीक है। और ज़्यादातर टीचर जो हैं वो ऐसे ही करवाते हैं, लेकिन ऐसे कैसे आया वो मैंने अब आपको बता दिया ताकि आप अपनी क्लास वाले क्लास फेलोज जो हैं उनके साथ भी इसको रिलेट करके आगे चल सको, ठीक है। लेकिन हम इसको जो है उसी तरह से करते हैं, इसको मिटाते हैं यहाँ से ताकि हमारा पैटर्न जो है वो बरकरार रहे। बस एक स्टेप जो है वो डायरेक्ट कर लूँगा जो अब आप लोगों को समझ में आना चाहिए। 3 - 5x divide by 4 is equal to 1 और 3 - 5x divide by 4 is equal to -1। इधर डायरेक्ट कर लेते हैं, ठीक है, एक वो बच जाएगा हमारा स्टेप। 4 इधर डिवाइड हो रहा है तो इधर जाके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई, तो इधर जो है हमारे पास क्या आ जाएगा, 3 - 5x is equal to 1 multiply by 4, इधर आ जाएगा, और 3 - 5x is equal to -1 multiply by 4। इसके बाद आगे अगर चलें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, -5x इस तरफ ही रहने देते हैं क्योंकि एक तरफ x होता है, तो इधर 4 1 ज़ा 4 और +3 आके इधर -3 हो जाएगा तो -3 हो गया, दरमियान में ये और आ गया। इधर भी -5x रहने देते हैं और इधर जो है -4 1 ज़ा 4 +3 इधर आके -3 हो जाएगा। तो इधर क्या हो जाएगा, -5x is equal to 1 और इधर क्या हो जाएगा, -5x is equal to -7। इधर क्या हो जाएगा, x is equal to 1 divide by -5 हो जाएगा, जिसको डायरेक्ट में लिख सकता हूँ -1 डिवाइड बाय 5, ठीक है। उसके बाद आगे अगर चलें तो इधर हो जाएगा x is equal to -7 divide by -5। Further हम आगे चलें तो ये इससे इससे कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ तो वही रहेगा x is equal to -1 divide by 5, sorry 5 सही नहीं लिख रहा मैं, 1 डिवाइड बाय 5 और इधर जो है वो x is equal to 7 divide by 5। तो ये हमारे पास दो x की इक्वेशंस आ गई और अब जो है इनको पुट कर लेंगे। तो पुट करने से पहले यहाँ पे चेक लिख लेते हैं। तो ये लिख लिया चेक, इसके बाद क्वेश्चन लिख लेते हैं। तो ये मैंने क्वेश्चन लिख लिया, क्वेश्चन लिखने के बाद स्टेटमेंट लिख लेते हैं कि कौन सी वैल्यू पुट कर रहे हैं। तो ये स्टेटमेंट आ गई, सब्स्टिट्यूटिंग -1 डिवाइड बाय 5 को पुट कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 3 - 5 into -1 divide by 5 और ये फ्रैक्शन नीचे और नीचे 4 है तो ये 4 आ गया, ठीक है। इसकी जगह आप देख सकते हो मैंने ऐसे पुट कर लिया और ये हमारे पास बार थी तो ये हमारे पास सीधी जो है वो बार आ गई, ठीक है। इसके बाद दूसरी साइड पे क्या है, सॉरी इस साइड पे -1 डिवाइड बाय 3 है तो -1 डिवाइड बाय 3 लिख लिया, इधर जो है 2 डिवाइड बाय 3 लिख लिया। इसके बाद आगे अगर चलेंगे तो 5 5 से कैंसिल हो जाएगा तो पीछे आ जाएगा 3, बाहर माइनस है अंदर माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो +1 हो जाएगा और नीचे 4 था तो 4 आ जाएगा और ये straight line -1 divide by 3 is equal to 2 divide by 3 आ जाएगा। फर्दर आगे चलें तो 3 और 1 कितना होगा 4, तो 4 डिवाइड बाय 4 हो जाएगा, -1 डिवाइड बाय 3 हो जाएगा और यहाँ पे बार्स हैं तो बार्स डाल देते हैं, इधर 2 डिवाइड बाय 3 हो जाएगा, इधर 4 1 ज़ा 4 तो पीछे आ जाएगा 1 absolute value -1 divide by 3 is equal to 2 divide by 3। Further आगे चले तो 1 की एब्सोल्यूट वैल्यू 1 ही होती है तो यहाँ पे आ गया 1 minus 1 divide by 3 is equal to 2 divide by 3। अब जहाँ कुछ नहीं होता उसके नीचे 1 होता है तो इसका एलसीएम ले लेते हैं, तो एलसीएम इसका कितना आ जाएगा 3, ठीक है। अब इस हिस्से को अगर डील करेंगे इसके साथ तो क्या करते हैं हम 3 को रखते हैं अंदर और 1 को रखते हैं यहाँ वाले को बाहर, तो 1 3 दा कितना होता है 3, तो 3 जो आंसर होता है इसको ऊपर वाले के साथ नॉमिनेटर से मल्टीप्लाई करवा देते हैं, तो 3 1 सा कितना हो जाएगा 3 माइनस ये दोनों सेम है तो ऊपर वाला नंबर वैसे का वैसा, तो यहाँ पे आ गया 1 is equal to 2 divide by 3, ठीक है। तो ये यहाँ से मिटा देते हैं। अब ये कितना हो जाएगा 3 में से 1 गया तो 2, तो 2 divide by 3 is equal to 2 divide by 3, तो ये स्टेटमेंट जो है वो हमारी ट्रू साबित हो गई। तो जैसे ये ट्रू साबित हो गई इसी तरह दूसरी कर लेते हैं। तो 7 डिवाइड बाय 5 है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सब्सटीट्यूटिंग, तो ये लिख लिया मैंने now substituting x divide by 5। अब क्वेश्चन लिख लेते हैं। तो ये मैंने क्वेश्चन लिख लिया। क्वेश्चन लिखने के बाद इसमें वैल्यूज़ पुट करते हैं, तो 7 डिवाइड बाय 5 मुझे पुट करना है, तो यहाँ पे मैं लिखूँगा 3 माइनस 5 और ये आ गया 7 डिवाइड बाय 5, ठीक है, और ये ब्रैकेट क्लोज, 5 थोड़ा सही नहीं लिखा, 5 और ये ब्रैकेट क्लोज और नीचे जो है 4 है तो यहाँ पे आ जाएगा 4, ठीक है, और आसपास Absolute Value की लाइंस आ जाएंगी, ठीक है। तो ये मैंने लाइंस डाल दी। इसके बाद -1 डिवाइड बाय 3 है तो -1 डिवाइड बाय 3, इधर 2 डिवाइड बाय 3 है तो 2 डिवाइड बाय 3 लिख लिया। अब अगर चलें तो 5 5 से कैंसिल हो जाएगा, ऊपर क्या आ जाएगा हमारे पास, सॉरी 3 है तो 3 माइनस 7 डिवाइड बाय नीचे 4 है तो 4 आ जाएगा, और यहाँ पे ऐसे straight lines -1 divide by 3 is equal to 2 divide by 3 हो जाएगा। फर्दर आगे चलें तो -7 में से 3 गए तो -4 डिवाइड बाय 4 और यहाँ पे जो है -1 divide by 3 is equal to 2 divide by 3।
4 1 ज़ा 4 होता है तो -1 आ जाएगा और यहाँ पे -1 divide by 3 is equal to 2 divide by 3। तो -1 की Absolute Value 1 ही होती है, तो 1 minus 1 divide by 3 is equal to 2 divide by 3। LCM लेते हैं, जहाँ कुछ नहीं होता नीचे 1 होता है, तो LCM 3 आ जाएगा। 3 को अंदर रखें, 1 को बाहर, तो 3 ही आ जाएगा। 3 को ऊपर 1 से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो 3 1 ज़ा 3। उसके बाद आगे अगर चलें तो ये दोनों एक जैसे हैं तो ऊपर वाला वैसे का वैसा, इधर 2 डिवाइड बाय 3 चल रहा है तो हमने साथ साथ वो लिख दिया। इसके बाद आगे चलें तो 3 में से 1 गया तो 2 डिवाइड बाय 3, इधर भी 2 डिवाइड बाय 3 है, तो आप देख सकते हो ये स्टेटमेंट जो है वो भी हमारी क्या साबित हुई, ट्रू साबित हुई। तो चलिए यहाँ पे लिख देते हैं कंक्लूजन। तो यहाँ पे लिख दिया the solution set is, तो सोल्यूशन सेट में हमारी वैल्यूज़ क्या है, एक 7 डिवाइड बाय 5 और एक -1 डिवाइड बाय 5। तो -1 डिवाइड बाय 5 और एक ये लिख दिया 7 डिवाइड बाय 5 और यही आपका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा, लंबा है लेकिन मैंने कोशिश की है। तो पार्ट नंबर 8 आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले इधर लिखा जाएगा सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन को लिखूँ तो x plus 5 divide by 2 minus x है, तो ये Absolute Value की सिंबल आ गया is equal to 6। तो इसमें तो कांस्टेंट दूसरी तरफ ही है तो वो स्टेप तो करेंगे नहीं, तो इधर जो है डायरेक्टली कर लेते हैं इसको कि एक बार इसको प्लस कर लेंगे, एक बार माइनस कर लेंगे। तो पहले मैं एक बार प्लस माइनस कर देता हूँ वीक बच्चों के लिए, जैसे x plus 5 divide by 2 minus x था, ठीक है, तो is equal to 6। एक बार कर लेते हैं इसको प्लस, ठीक है, और एक बार कर लेते हैं इसको x minus sorry plus 5 divide by 2 minus x, ठीक है, और एक बार कर लेते हैं माइनस। तो आप देख सकते हो कि एक बार यहाँ पे प्लस कर लिया इसको, एक बार माइनस कर लिया। अब इस माइनस वाले को मैं दूसरी तरफ भी माइनस को लेकर जा सकता हूँ, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा मेरे पास x plus 5 divide by 2 minus x is equal to 6, और यहाँ पे हो जाएगा x plus 5 divide by 2 minus x is equal to minus 6, ठीक है। तो चाहे तो आप डायरेक्ट इसके बाद ये भी लिख सकते हो, ये स्टेप लिखने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, लेकिन पता चल गया इस स्टेप की मदद से कि ये कैसे आता है, ठीक है। उसके बाद अब हम आगे क्या करेंगे, तो देखिए अब जो है आसान सा इधर ये डिवाइड हो रहा है तो दूसरी तरफ जाके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो इसको दूसरी तरफ मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा x plus 5 is equal to 6 into 2 minus x कर देते हैं, और इधर हो जाएगा x plus 5 is equal to 6 to the 12 minus 6x हो जाएगा। x के टर्म्स को एक तरफ करते हैं तो x minus 6x इधर आके प्लस 6x हो जाएगा, सॉरी नज़र नहीं आ रहा, अब आपको नज़र आ रहा होगा। और इधर चलें तो 12 पहले से है तो प्लस 5 इधर आके माइनस का 5 हो जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद आगे अगर चलें तो ये हो जाएगा 7x, ठीक है, is equal to 12 में से 5 गए तो कितने बच गए 7, तो यहाँ पे आ जाएगा 7, तो x is equal to कितना हो जाएगा 7 डिवाइड बाय 7, तो 7 1 ज़ा 7 होता है, तो x is equal to मेरे पास आ जाएगा 1। तो दूसरी तरफ भी मालूम कर लेते हैं, तो यहाँ पे और लिखा तो x plus 5 इधर लिखा रहने देते हैं, तो -6 के साथ इधर आके -2 माइनस x multiply हो जाएगा। फर्दर आगे चलेंगे तो यहाँ पे दोबारा से और लिख लीजिए और यहाँ पे आ जाएगा x plus 5 वैसे का वैसा, -6 टू the कितना होता है 12 और माइनस माइनस प्लस और ये आ जाएगा 6x, ठीक है। बाहर माइनस था तो अंदर वाली माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये छोटी मोटी चीज़ें प्रैक्टिस हो चुकी होंगी। इधर आ जाएगा तो x के इकट्ठी कर लें तो x उधर से -6x आ जाएगा, इधर अगर चलें तो कितना हो जाएगा -12, इधर वैसे का वैसा, प्लस 5 इधर आके -5 हो जाएगा। फर्दर आगे चलें तो ये हो जाएगा -5x और इधर हो जाएगा 12 13 14 15 16 और 1 17, तो यहाँ पे आ जाएगा -17। और फर्दर आगे चलें तो यहाँ पे और x is equal to -17 divide by -5 हो जाएगा। फर्दर आगे चलें तो अब हमारे पास कंक्लूजन क्या आ जाएगा, माइनस माइनस से कैंसिल, तो x is equal to 17 divide by 5। तो दो x की वैल्यूज़ आ गई। इनको अब हम क्या करेंगे, चेक करेंगे। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ चेक, तो ये लिख लिया मैंने चेक। चेक लिखने के बाद जो है स्टेटमेंट लिख लेता हूँ। तो ये लिख ली statement, substituting x is equal to 1, तो x किस में पुट करनी है, इसमें पार्ट नंबर 6, तो इसको जो है वहाँ पर लिख लेते हैं। तो यहाँ पर ये मैंने किया नीचे और यहाँ पे ये लिख लिया क्वेश्चन। क्वेश्चन लिखने के बाद x की वैल्यू 1 पुट करें तो क्या आ जाएगा 1 प्लस 5, तो इधर लिख लेंगे 1 प्लस 5, नीचे लिख लेंगे 2 माइनस 1 और ये आपके इस Absolute Value का सिंबल 6, और 5 और 1 कितने होते हैं 6, 2 में से 1 गया तो 1 और ये ऐसे आ जाएगा 6। नीचे डिनोमिनेटर में 1 हो तो लिखते नहीं है, तो डायरेक्ट यहाँ पे 6 का Absolute Value आ जाएगा और यहाँ 6, 6 के Absolute Value भी 6 ही होती है, तो 6 is equal to 6 आ गया। तो ये वैल्यू जो है हमारी ट्रू साबित हो गई। इसके बाद जो है अब हम दोबारा से सब्सटीट्यूटिंग लिख लेते हैं, 17 डिवाइड बाय 5 है तो वो, तो ये मैंने सब्सटीट्यूटिंग 17 डिवाइड बाय 5 और साथ में क्वेश्चन लिख लिया। तो 17 डिवाइड बाय 5 पुट करें तो x की जगह आ जाएगा 17 डिवाइड बाय 5 और ऊपर प्लस 5 है तो प्लस 5, दरमियान में ये लाइन 2 माइनस 17 डिवाइड बाय 5 आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो है अब हम ऐसे लाइन डाल देते हैं और ये आगे Absolute Value के सिंबल्स, इधर 6 है तो इधर 6 लिख लिया। एलसीएम आएगा ऊपर, तो देखिए 17 डिवाइड बाय 5 है प्लस 5 डिवाइड बाय 1, तो एलसीएम कितना आ जाएगा 5। ये दोनों एक जैसे हैं तो ऊपर 17 वैसे का वैसा, दरमियान में प्लस 5 को अंदर रखेंगे, 1 को बाहर, तो 1 5 के साथ ही मल्टीप्लाई करेंगे तो 5 आएगा। तो 5 को अब ऊपर वाले नॉमिनेटर से मल्टीप्लाई करेंगे तो 5 5 तक कितना होगा 25, तो इधर आ जाएगा 25। पहले यहाँ पर लिखते हैं 17 प्लस 25 डिवाइड बाय 5, इसकी जगह मैंने ये लिख लिया। नीचे वाले को भी इसी तरह डील करेंगे, ये आ गई स्ट्रेट लाइन जो कि मैंने यहाँ पे डालनी चाहिए। उसके बाद आगे अगर चलें तो इसको मिटा देते हैं यहाँ से। नीचे जो डिनोमिनेटर में एलसीएम लेना होगा वो क्या है, 2 माइनस 17 डिवाइड बाय 5, तो इसका एलसीएम भी 5 ही हो जाएगा। यहाँ कुछ नहीं है तो 1, तो 1 से जब 5 को डिवाइड करेंगे 5 आएगा और 5 2 द 10, और ये दोनों एक जैसे हैं तो 17, तो मेरे पास कितना आ जाएगा -7 डिवाइड बाय 5 आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ 10 माइनस 17 डिवाइड बाय 5, तो ये यहाँ पे ऐसे हो गया, ठीक है, और ये यहाँ पे ऐसे हो गया, ठीक है। Is equal to 6 था तो 6 लिख लिया। इसके बाद इसको मिटा देते हैं। मिटाने के बाद अब जो है 17 और 25 कितने होते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ था अभी तो लिखा रहने देते हैं। तो यहाँ पे 17 और ये 25, 7 8 9 10 11 और 1 12 का 2 1 हासिल, 2 1 और 1 2, 2 और 2 4, 42 होते हैं, ठीक है। तो 42 ऊपर आ जाएगा, 42 डिवाइड बाय 5, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ पे लिखा मैंने 42 डिवाइड बाय 5 और नीचे आ जाएगा मेरे पास 17 में से 10 गए तो -7, तो -7 डिवाइड बाय 5, और ये आ जाएगा यहाँ पे स्ट्रेट लाइन थी तो स्ट्रेट लाइन। उसके बाद यहाँ पे 6 था तो 6। अब जो है आपको पता है जो चीज़ बताई थी मैंने, ये नीचे वाला डिनोमिनेटर ऊपर जाता है या डिवीजन मल्टीप्लाई में चेंज होती है तो चेंज हो जाता है, जैसे ए डिवाइड बाय बी और C divide by D हो, ठीक है। तो इसको कैसे करते हैं, ए डिवाइड बाय बी वैसे का वैसा, नीचे वाला ऊपर जाके उलट जाता है तो डी डिवाइड बाय सी हो जाएगा, ठीक है। या दूसरे लफ्ज़ों में ये डिवाइड हो रहे थे तो इनको मल्टीप्लाई में चेंज करना होता है ताकि कैंसिलेशन हो सके। तो मेरे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, 42 divide by 5 multiply 5 divide by -7, ठीक है। और ये यहाँ पे ऐसे स्ट्रेट लाइन आ गई और ये 6 आ गया। तो 5 5 से कैंसिल, 7 6 45 होता है तो ऊपर आ गया मेरे पास, यानी कि ये ऐसे बन जाएगा 6 डिवाइड बाय -1, ठीक है, और is equal to 6। इसको मैं लिख सकता हूँ क्या चीज़, ये स्टेप डायरेक्ट भी कर सकते थे -6, लेकिन मैंने आपको डाल दिया कि आप समझ सको। -6, -6 के Absolute Value भी 6 होती है तो ये सॉरी 6 होती है तो कंक्लूजन 6 और इधर भी 6 और ये वैल्यू जो है वो ट्रू साबित होगी, ठीक है। रफ अमल को मिटा लेते हैं यहाँ से, तो ये गया मिट और यहाँ पे आप कंक्लूजन लिख लेंगे। तो ये लिख लिया 10 सोल्यूशन सेट कितना आया, एक वैल्यू हमारे पास थी 1 और एक थी 17 डिवाइड बाय 5, तो ये दोनों हम वैल्यू मैंने यहाँ पे लिख ली। तो इसके साथ ही एक्सरसाइज पूरी मुकम्मल हो चुकी।
उम्मीद करता हूँ समझ में आ गई होगी। इस एक्सरसाइज में बस ये वाला स्टेप जो है ये इसका कॉन्सेप्चुअल स्टेप है, तो इसको आप लिख दोगे तो भी मसला नहीं है, लेकिन वक्त बचाना है, समझ में आ गए तो डायरेक्ट यहाँ से कर दोगे तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ठीक है, तो चलिए अगली एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं।